देख सकते हैं इन फ्यूचर। तो आ, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे जाएं, यहाँ पे आपका लर्निंग का सेक्शन है और यहाँ पे आपका सर्टिफिकेशन का एक सेक्शन है, जहाँ पे आपको ये सिस्को की ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। तो यहाँ पे आपको ccna का, अगर आप नीचे जाएं, कभी-कभी ये थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, आपको थोड़ा डैशबोर्ड देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे ब्राउज सर्टिफिकेशन, इस पर क्लिक कर लेते हैं। सिस्को का सर्टिफिकेशन देखिए, अब यहाँ पे सिस्को के तीन तरह के सर्टिफिकेशंस हैं, CCNA, CCNP and CCI। तो जो हम लोग कवर करेंगे बेसिकली which is CCNA, ठीक है। अब ये देखिए, इसका ये कोर्स आउटलाइन है और कैरियर पाथ भी है कि अगर आपको networking में ही अगर आपको कैरियर बनाना है तो आपके पास क्या स्ट्रक्चर रहने वाला है। तो जो हमारा सिस्को का जो कोर्स है बेसिकली इसमें तीन तरह के आपके वो हैं, जैसे कि एक है आपका associate level, one is associate level, ठीक है, एक होता है हमारा प्रोफेशनल लेवल, एक है हमारे पास एक्सपर्ट लेवल। अब जो हमारा एसोसिएट लेवल है जिसमें हमारा ccna आता है, सिस्को सर्टिफाइड network एसोसिएट। अब इसमें आप सीखने क्या है, देखिए इसमें आपको बेसिकली आपको network के बारे में आपको सीखने को मिलता है कि network क्या होता है, कैसे काम होता करते हैं, ठीक है, प्रोटोकॉल कैसे काम करते हैं, डिवाइसेस कौन-कौन से network में होते हैं, ठीक है। और जो बेसिकली ccna के अंदर जो फोकस किया गया है वो आपके राउटर प्लस स्विचेस के ऊपर ज़्यादा फोकस किया गया है कि राउटर में प्रोटोकॉल्स कैसे काम करते हैं, राउटिंग प्रोटोकॉल कैसे काम करते हैं, कैसे उनको कॉन्फ़िगरेशन। मेजर मेजर अगर बात करूँ तो इसमें कॉन्फ़िगरेशन को थोड़ा सा डिस्कस किया गया है एसोसिएट लेवल पे, थोड़ा बहुत आप कॉन्फ़िगरेशंस कर सकते हैं और थोड़ा बहुत नहीं काफ़ी हद तक कॉन्फ़िगरेशन आप कर सकते हैं इनिशियल लेवल पे। और बेसिकली थोड़ा बहुत आपको इसके अंदर वायरलेस का सेक्शन दे दिया गया है, ठीक है, कुछ आपका सिक्योरिटी के कॉन्सेप्ट दे दिए गए हैं जैसे ACL है, बाकी और भी अदर चीज़ अब हम लोग कोर्स देखेंगे और मैं भी आपको आउटलाइन दिखाऊंगा। तो इसमें आपको एसोसिएट लेवल की नॉलेज मिलती है। ccna करने के बाद आपको किस तरह की जॉब मार्केट में मिलती है, network as a supporting job मिल जाती है, नॉक सेंटर में आपको जॉब मिल जाता है जहां पे आपको network को मॉनिटरिंग करना होता है, बहुत से ऐसे एसोसिएट लेवल की जॉब आपको मिल जाती है। देन उसके बाद आता है आपका प्रोफेशनल लेवल, जिसपे आपको ccnp का आपको सर्टिफिकेशन मिलता है, सिस्को एसोसिएट network प्रोफेशनल। अब इसमें जो है आपके पास ccnp का एनकोर पेपर होता है एक, और एक NRC होता है। तो अगर आप ये दो पेपर दे देते हैं तो आप ccnp का आप कह लीजिए कि आप सर्टिफिकेशन आपको मिल जाता है। ये दो पेपर मैंडेटरी हैं। एनकोर के अंदर आपका जो आप राउटिंग स्विचिंग सीखते हैं ccna के अंदर, उसी को एडवांस लेवल पे आपको एनकोर के अंदर बताया गया है। और NRC के अंदर बेसिकली थोड़ा सा आपको ट्रबल शूटिंग बताया गया है कि कैसे आपको network में आने वाले ट्रबल प्रॉब्लम्स को ट्रबल शूट करना होता है। तो इसलिए एनकोर NRC आप ccnp में करते हैं, जिसमें आपको प्रोफेशनल लेवल की नॉलेज मिल जाती है। उसके बाद फिर आपका CCI वगैरह हो गया, जिसमें आपको एक्सपर्ट लेवल की नॉलेज मिलती है। ये काफ़ी हाई होती है। बट रिकमेंड ये रहती है कि अगर आपको network में ही अगर आपको अपना कैरियर डेवलप करना है तो मैं रिकमेंड हमेशा करता हूँ कि पहले आप ccna कर लीजिए, देन आप ccnp साथ में कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद आप मार्केट में आपको network में आराम से जॉब मिल जाती है। इंडिया में थोड़ा सा प्रॉब्लम या किसी अदर कंट्री में मैंने देखा है कि अगर ccna के बेसिस पे अगर आप जॉब लेने जाते हैं तो मार्केट में, क्योंकि देखो ccna हर कोई कर लेता है, ठीक है, और इस लेवल की जॉब मिलनी थोड़ी सी मुश्किल भी, प्रैक्टिकल मिलनी इसलिए मुश्किल होती है क्योंकि इसमें बहुत लोग हैं कंपटीशन के अंदर, बहुत लोग आते हैं करने के लिए। तो अगर एक बंदा सिर्फ ccna करके एग्जाम दे, मतलब आ, आ, मान के चलो कि एक, एक, एक स्टूडेंट है जिसने सिर्फ ccna कर लिया, ठीक है, और एक स्टूडेंट है जिसने ccna प्लस ccnp भी कर लिया, तो अब दोनों पे ही, दोनों ही लोग फ्रेशर्स हैं। इसने भी अपना कॉलेज पास आउट करने के बाद ccna किया, इसने अपना कॉलेज पास आउट करने के बाद ccna प्लस ccnp किया। तो अगर किसी कंपनी के अंदर ये जॉब के लिए जाएंगे तो इसको ज़्यादा अप्रोच मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि इसके पास जो नॉलेज है वो एक प्रोफेशनल लेवल की है, भले ही इसके पास एक्सपीरियंस ना हो, बट ये network को इतना अच्छे तरीके से जान गया है कि इसको चांस ज़्यादा मिलेगा कंपेयर। ये प्रैक्टिकली है क्योंकि मैं भी ये चीज़ को भुगत चुका हूँ। That is why I am saying, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप मुझसे ही ccnp पढ़िए, मैं करियर पाथ बता रहा हूँ कि अगर आपको networking में जाना है तो आपको इस तरह से आपको पाथ सिलेक्शन करना होता है। और अगर आपको कहता है कि नहीं मुझे अभी अपने अपने आप को मुझे क्लाउड में लेके जाना है या मैं कोई आ, किसी सिक्योरिटी लेवल पे अपने आप को लेके जाना चाहता हूँ, तो ccna जो है ये आपकी हर फील्ड में काम आने वाली चीज़ है। networking का कॉन्सेप्ट आपको हर फील्ड में मिलेगा, चाहे आप क्लाउड में जा रहे हो, चाहे आप सिक्योरिटी में जा रहे हो, या आप किसी अदर आईटी के फील्ड में जा रहे हो, networking के बिना कहीं भी कोई काम नहीं है। एग्जाम्पल, अगर कोई बंदा या कोई सॉफ्टवेयर डेवलप भी करता है तो सॉफ्टवेयर डेवलप करने के बाद उसका सॉफ्टवेयर रन कहाँ पे करेगा? ऑब्वियसली network पे रन करेगा। तो network की अगर थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन या थोड़ा बहुत जानकारी उसके पास होगी तो वो चीज़ों को और बेहतर ढंग से चीज़ों को समझ सकता है। तो CCNA is a mandatory for all IT field, जो कि अगर आपको किसी भी फील्ड में अगर आप जाते हो तो networking इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. अब ccna के अंदर हम सीखने क्या वाले हैं, तो इसके लिए मैं अगर इस ccna पे अगर मैं क्लिक करूं तो यहाँ पे आपको डायरेक्टली इसके अंदर ये चार सेक्शन दिए गए हैं। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूं तो इसमें आपको एक ये चार या छह सेक्शन मिलते हैं, जिसमें आपको foundation, network access, IP connectivity, IP services, security, fundamental and automation and programmability. देखो जब मैं अगर मैं बात करूं ट्वेंटी फोर्थ फैब ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले की, तब उस टाइम पे ना सीसी सिस्को ने ccna के बहुत सारे ट्रैक बनाए हुए थे, ठीक है, जैसे कि ccna का राउटिंग एंड स्विचिंग, ccna का सिक्योरिटी, ccna का वायरलेस, ccna का डेटा सेंटर, ccna का वॉइस, यानी ccna के अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट ट्रैक्स थे। तो अगर आपको आ, मान के चलो सिक्योरिटी में जाना है तो पहले आपको ccna का राउटिंग स्विचिंग मैंडेटरी था, देन आपको फिर ccna का सिक्योरिटी मैंडेटरी था, उसके बाद आप ccnp का सिक्योरिटी कर सकते हैं। तो डायरेक्टली सिक्योरिटी के अंदर अप्रोच नहीं कर सकते। लेकिन आफ्टर ट्वेंटी फोर्थ फेब 2020 सिस्को ने ये सारी चीजें खत्म कर दी। अगर आपके पास ccna का या networking का थोड़ा बहुत नॉलेज भी है, अगर आपको पता है चीजें कैसे काम करती हैं, थोड़ा बहुत राउटिंग स्विचिंग आप कर लेते हैं, आप डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हो ccnp के अंदर, डायरेक्टली एग्जाम दे सकते हो, कहने का मतलब है ऑफिशियली। बट पहले ये चीजें नहीं थी, बट अब ये सारी चीजें काफी ईजी कर दी गई हैं। अब सिस्को ने जो ccna का जो प्लेटफॉर्म है हमारा, इसमें चार छह सेक्शन जैसे मैंने बताया, फंडामेंटल है, network एक्सेस है, आईपी कनेक्टिविटी है, आईपी सर्विसेज है, सिक्योरिटी फंडामेंटल एंड ऑटोमेशन। इसमें बहुत सारी चीजें आपकी थोड़ी थोड़ी चीजें, जैसे कि सिक्योरिटी के कुछ कॉन्सेप्ट आपको डिस्कस कर दिया गया है, कुछ ऑटोमेशन। तो इसके बाद आपको मतलब ऑलमोस्ट सभी चीजों के बारे में जानकारी मिल जाती है कि network में यही चीजें होती हैं। अब आपको जिस चीज में आपका इंटरेस्ट है, सपोज आपको सिक्योरिटी में इंटरेस्ट है, सपोज आपको ऑटोमेशन में इंटरेस्ट है, तो आप उसी पाथ को आप फॉलो करके आप डायरेक्टली उसी फील्ड में जा सकते हैं। तो आफ्टर ccna जब भी आपको लगे कि हाँ मुझे इस लाइन में जाना है, तो उस चीज़ के लिए मैं भी आपको हेल्प कर दूंगा कि आपको किस फील्ड में अगर आपको जाना है तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो ये हमारे पास टोटल छह सेक्शन होते हैं। अब अगर मैं इसका यहाँ पे ccna का, यहाँ पे अगर मैं इसका एग्जाम पे चला जाऊं, यहाँ पे एग्जाम टॉपिक पे क्लिक करता हूं मैं, तो आपको एक पीडीएफ मिल जाएगा। ये पीडीएफ मैं आपके साथ ग्रुप में शेयर कर दूंगा, ताकि आप यहाँ पे अगर मैं इसको डाउनलोड पीडीएफ कर दूं <clears throat> तो ये आपके पास ccna का सिलेबस आ गया, जिसमें जो सिस्को का ऑफिशियल सर्टिफिकेशन का जो आ, आपका कोर्स आउटलाइन है वो चीज़ है, ठीक है, जिसमें network फंडामेंटल में आपको ये टॉपिक्स देखने को मिलेंगे। अभी अगर ये टॉपिक्स अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा ये है क्या चीज़। कुछ लोगों को पता होगा अगर उन्होंने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, जैसे राउटर क्या होता है, लेयर टू लेयर थ्री स्विच क्या होती है, नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल्स क्या होते हैं, एक्सेस पॉइंट किसे बोलते हैं, <coughs> सिस्को डीएनएस सेंटर क्या होता है, डब्ल्यूएलसी क्या होता है, एंड पॉइंट क्या होता है। तो ये आपके थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट हैं और साथ साथ कुछ प्रैक्टिकल भी हैं इसके अंदर। ये पूरा आपका आउटलाइन है। तो ये फाइल जो है मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा और हम इसी कोर्स आउटलाइन को हम लोग फॉलो करेंगे। बहुत सारे कंटेंट इसके अंदर दिए हुए हैं। तो ऑलमोस्ट अगर बात करूं तो इसमें आपको ccna को अगर इसको कंप्लीट अगर आप करना चाहेंगे पूरे इस जितने भी कंटेंट है, तो ऑलमोस्ट मान के चलें आपको दो से तीन मंथ, जैसे हम लोग मंडे टू सॉरी दो दिन भी अगर हम क्लास लेते हैं तो आप मान के चलिए हमारा फैब चल रहा है तो March, Feb, March and April, April तक हमारा ये फिनिश हो जाएगा। कोर्स फिनिश करना मेरा मोटिव नहीं रहता, मेरा मोटिव रहता है कि आप कंटेंट जो भी आप पढ़ रहे हैं, जो भी चीज़ आप सीख रहे हैं, उसको बेहतर ढंग से सीख के जाएं। क्योंकि एक महीने में भी कई लोग कहते हैं कि हम कमिट करते हैं हम ccna करा देंगे, कुछ लोग कहते हैं कि हम ट्वेंटी डेज ट्वेंटी फाइव डेज में कमिट कर, कर देंगे। बट अगर प्रैक्टिकली बात करूं कि ये आपका एक महीने का कोर्स नहीं होता है। अगर आप किसी भी चीज़ को ढंग से, जो भी लोग एक महीने में कोर्स करवा रहे हैं वो इतना फास्ट ट्रैक से पढ़ा रहे हैं, कितनी सारी चीज़ें वो स्किप कर देंगे जिसमें आपको पता भी नहीं लगेगा और आधी चीज़ आपको समझ में भी नहीं आएगी। फिर आपको लगता है कि जो networking है वो काफ़ी हार्ड है या काफ़ी बहुत मुश्किल है। क्यों है? क्योंकि जो चीज़ का जो ड्यूरेशन है वो थ्री मंथ्स का है, उसको आप एक महीने में कैसे सीख लोगे? सीख लोगे लेकिन इतना फास्ट ट्रैक होगा कि आपकी आधी चीज़ आपके ऊपर से निकल जाएंगी। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेके चलेंगे चीज़ों को समझने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर किसी को कुछ डाउट है या कुछ पूछना हो कि हम लोग इसके अलावा कुछ और चीज़ अगर आपके माइंड में है तो you can ask your doubt या क्वेरीज व्हाटएवर, देन हम लोग उसको स्टार्ट करते हैं। किसी को कुछ पूछना है अभी तक कुछ ऐसा इसके अंदर? Anyone? Every everyone is okay? चलो स्टार्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे आज network होता क्या है। देखो network जब भी हम अपने डिवाइसेस को, ठीक है, कनेक्ट करते हैं, किसी जितने भी हमारे पास जो इक्विपमेंट होते हैं उनको जब हम आपस में कनेक्ट करते हैं, ये प्रिंटर हो गया, ये फिर यहाँ पे एक सर्वर हमने लगा दिया, तो ये क्या बन गया? Group of devices called a network. तो जब भी हम डिवाइसेस को, मल्टीपल डिवाइसेस को आपस में ग्रुप में कनेक्ट कर लेते हैं तो उसको हम लोग network बोलते हैं। उसके बाद एक होता है हमारा networking. networking कब बोलते हैं? जब ये यूजर्स क्या करेंगे, अपने डेटा को एक दूसरे के साथ एक्सचेंज करेंगे, जब network में कम्युनिकेशन करेंगे तो उस प्रोसेस को networking बोलते हैं। आजकल कोई नहीं पूछता कि network क्या होता है, networking क्या होता है। ये बिल्कुल आज से पंद्रह साल पहले पूछा जाता था कि network और networking में क्या डिफरेंसेस है। आजकल आपके जितने भी इंटरव्यूज होते हैं उसमें सारे के सारे आपके कॉन्सेप्ट बेसिस पे वो इंटरव्यू पूछते हैं, ताकि आपको पता हो कि क्या चीज़ें क्या मार्केट में चल रही हैं, कैसे चीज़ें जो है काम कर रही हैं। ठीक है, तो network में सबसे पहले जो आज हम डिस्कस करेंगे which is types of network. Types of network. अभी टाइप्स ऑफ network कोई इंटरव्यू में आपसे नहीं पूछेगा, ठीक है, लेकिन एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से ये वेरी इंपॉर्टेंट है कि अगर आपके सामने एक network के बारे में पूछ लिया जाए कि व्हाट इज लैन, है ना, व्हाट इज लैन, तो अब लैन में आपके चार ऑप्शंस होंगे, अब उनमें से आपको एक को टिक करना होगा, तो तभी बता पाओगे जब आपको पता होगा। लेकिन ये इंटरव्यू का क्वेश्चन आज की डेट में कोई नहीं पूछता। हालांकि आज से दस साल पहले ऐसे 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 पागलों वाले क्वेश्चन पूछे जाते थे, बट आजकल ये कोई चीज पूछता नहीं है इस तरह से। ठीक है, तो टाइप्स ऑफ network की बात करूं तो यहाँ पे हमारे पास जो टाइप्स ऑफ network हैं, एक होता है हमारे पास लैन, दूसरा होता है हमारे पास मैन, आ, या फिर कैन बोलेंगे, कैन। थर्ड जो टाइप ऑफ network होता है which is MAN. Fourth type of network होता है which is WAN. Fifth type of network होता है हमारे पास यहाँ पे, अ, SAN, and six type of network is a PAN. So this is the different different types of network. ये जो टाइप ऑफ network है ये एरिया वाइज है। अब कैसे है उसको डिस्कस करते हैं। और ये कह लो कि एक डिस्टेंस के बेसिस पे है, ये कैन है, ठीक है। ये जो टाइप ऑफ network है ये आपके डिस्टेंस के अकॉर्डिंग network को डिजाइन, मतलब network के कैटेगरीज को डिफाइन करना। तो लैन हम कैसे बोलेंगे? Local area network. Local area network का मतलब है कि जो network, जो network एक बिल्डिंग, बिल्डिंग में हो, ठीक है, ऑफिस में हो, ठीक है, एक घर में हो, यानी एक बिल्डिंग के अंदर, एक ऑफिस के अंदर अगर वो network डिजाइन किया गया है, उस टाइप ऑफ network को हम लोग लोकल एरिया network बोलेंगे। एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे, जैसे मान के चलो कि एक ऑफिस का बिल्डिंग है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ये फ्लोर्स बने हुए हैं और इन फ्लोर्स में हमारे पास ये devices लगे हुए हैं, कंप्यूटर्स लगे होंगे, वाईफाई राउटर्स लगे होंगे और भी बहुत सारी चीज़ें लगी होंगी। लेकिन ये जो मेरे devices हैं ये एक बिल्डिंग में, एक फ्लोर में लगे हुए हैं, तो ये मेरा पूरा एक ऑफिस है। तो इस ऑफिस को मैं क्या बोलूंगा, इट इज माई लैन। अगर एक स्कूल है मेरे पास, दिस इज अ स्कूल। अब स्कूल में डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस हैं, डिफरेंट डिफरेंट, अ, आपके सेक्शन बने हुए हैं, वहां पे आपके devices लगे हुए हैं, यहाँ पे आपके devices कुछ लगे हुए हैं, यहाँ devices कुछ लगे हुए हैं। ये स्कूल का network है, तो ये भी क्या कहलाएगा, एक लैन कहलाएगा। यानी जो कि एक बिल्डिंग के अंदर, एक ऑफिस के अंदर, एक स्कूल के अंदर जो हमारे networks बनते हैं, जो devices कनेक्ट होती हैं, उस टाइप ऑफ network को हम लोग लैन बोलते हैं, ठीक है। लैन की डेफिनेशन आपके एक होती है जो स्मॉल जो ज्योग्राफिकल एरिया में जो होती है उसको हम लोग लैन बोलते हैं। अगला जो टाइप ऑफ network होता है विच इज कैन, जिसको बोलते हैं हम कैंपस एरिया network. अब कैंपस एरिया network का मतलब है कि मान के चलो कि एक यूनिवर्सिटी का, यूनिवर्सिटी का क्या है, कैंपस है, ये बहुत बड़ा कैंपस है और इस कैंपस के अंदर डिफरेंट डिफरेंट बिल्डिंग्स हैं। एक यूनिवर्सिटी का कैंपस है और ये जो बिल्डिंग्स हैं, सपोज ये कुछ 500 मीटर की दूरी पे हैं उसी कैंपस के अंदर, या 200 मीटर की दूरी पे हैं, है ना। तो ये बिल्डिंग्स जब आपस में कनेक्ट करोगे आप network में, यहाँ भी कुछ devices होंगी, यहाँ भी कुछ आपके devices होंगे, फ्लोर्स बने होंगे, devices लगे होंगे ना। और ये आपका लैन 1 है, ये आपका लैन 2 है, ये आपका लैन 3 है। तो ये तीन डिफरेंट लैन्स हैं, तीन डिफरेंट बिल्डिंग्स हैं, और इनको अगर आपने कनेक्ट कर लिया एक यूनिवर्सिटी के कैंपस के अंदर अलग डिफरेंट डिफरेंट बिल्डिंग्स है, इसको बोलते हैं हम कैंपस एरिया network. अब आपके माइंड में एक सवाल आ रहा होगा, क्या हम इसको कैसे कनेक्ट करेंगे, इंटरनेट से कनेक्ट करेंगे, बिना इंटरनेट के कनेक्ट करेंगे, वो भी चीज़ हम धीरे धीरे आगे चल के सीखेंगे। अभी सिर्फ मैं आपको टाइप्स ऑफ network के बारे में बता रहा हूँ एज पर द डिस्टेंस, कि जितनी जो डिस्टेंस के हिसाब से हम network को कैसे कैसे कॉल करते हैं, दैट्स इट। और अगर मैं इसी कैंपस एरिया network को अगर मैं यहाँ पे गूगल करूँ, now see campus area network, <coughs> तो अगर आप यहाँ पे इमेज पे क्लिक करें तो इसी तरीके से आपको कुछ एक कैंपस यहाँ पे आपको मिल जाएगा देखने के लिए। गिव मी सेकंड, जैसे ये देखिए, एक कॉर्पोरेट का कैंपस है, है ना, ये पूरा एक कैंपस का एरिया है और इस एरिया के अंदर ये डिफरेंट डिफरेंट बिल्डिंग्स हैं और ये बिल्डिंग्स आपस में कनेक्टेड हैं, भले ही वो इंटरनेट से ही कनेक्ट होंगे ऑब्वियसली, लेकिन इनका जो डिस्टेंस क्या है वो एक ही कैंपस के अंदर ही कुछ कुछ डिस्टेंस के ऊपर कनेक्टेड हमारे बिल्डिंग्स हैं, तो इसको हम लोग कैंपस एरिया network बोलते हैं, ठीक है। तो ये कैंपस एरिया का आपका एक एग्जाम्पल है। और भी इस तरह से आपको बहुत सारे मिल जाएंगे लाइक दिस। ये देखिए कैंपस है आपका, ये बिल्डिंग्स देखिए कितने आसपास आए हैं और इनको आपस में कनेक्ट किया हुआ है, तो इसको भी हम लोग कैंपस एरिया network बोलेंगे। तो this is the campus area network. तो इसके बाद जो अगला network है which is MAN, metropolitan area network. अब मेट्रोपॉलिटन एरिया network किसे बोलते हैं? जो एक सिटी के अंदर, जो एक सिटी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास जो बिल्डिंग्स या ऑफिसेज होते हैं उनको जब हम कनेक्ट करते हैं। सपोज मैं एग्जांपल दिल्ली का लेता हूं, तो मेरे दिल्ली के अंदर ये मेरा दिल्ली सिटी है और इस सिटी के अंदर मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट क्या हैं, डिफरेंट डिफरेंट ऑफिसेज हैं अलग अलग लोकेशंस पे हैं। तो इसको हम लोग अगर आपस में कनेक्ट करते हैं तो इसको बोलते हैं हम लोग metropolitan area network. Within a city जो हमारे डिवाइसेस कनेक्ट होते हैं या जो ऑफिसेज कनेक्ट होते हैं उसको हम लोग <coughs> मैन बोलते हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया network. इससे इसका हमारा छोटा सा एग्जाम्पल है जो आजकल हमारे पास देखा होगा आपने, जो आजकल लोकल इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो क्या करते हैं, एक मान के चलो एक ही सिटी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट आपके जो आईएसपीज हैं, जो लोकल इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है वो कनेक्शन दे रहे हैं। जैसे हमारा केबल कनेक्शन हो गया लाइक दिस, वो सारा हमारा मेट्रोपॉलिटन एरिया network के अंदर ही आता है, ठीक है। इसके बाद अगला जो network है which is WAN, we know very well wide area network, जो इंटरनेट सबसे बड़ा हमारा एग्जाम्पल है इंटरनेट का, जो कि वैन है। इसके अलावा जो डिफरेंट डिफरेंट सिटीज अगर आप कनेक्ट करते हो, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज अगर आप कनेक्ट करते हो, तो वहां पे हमारे को वैन network हम बोलेंगे। सपोज मेरे पास एक मेरा एक ऑफिस है यूएस में, एक ऑफिस है मेरा इंडिया में, एक ऑफिस है मेरा कनाडा में, और उनको अगर मैं आपस में कनेक्ट करता हूँ इस तरीके से, जो भी तरीके से कनेक्ट करूँगा वो मैं आपको आगे बताऊंगा इनके बीच में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती है, वो डेफिनेटली हम लोग आगे चल के सीखेंगे। अभी सिर्फ कनेक्टिविटी के हिसाब से हम लोग काम कर रहे हैं। तो ये हमारा मान के चलो यूएस है, ये हमारा इंडिया है, <coughs> ये हमारा कनाडा का एक ऑफिस है और ये आपस में कनेक्टेड है। मैं यहाँ पे इंटरनेट लगा देता हूँ, ये इंटरनेट है बीच में, तो ये कनेक्टेड है इंटरनेट के थ्रू। तो इसको हम लोग बोलते हैं वाइड एरिया network, इसको हम वैन network बोलेंगे, राइट। इसके बाद हमारे पास एक आता है PAN network, personal area network, personal area network. अब पर्सनल एरिया network क्या होता है, देखो मान के चलो कि आप, आप के पास मल्टीपल फोन्स है और आप ये क्या कर रहे हो, आप अपने ब्लूटूथ से कोई डेटा शेयर कर रहे हो या वाईफाई की किसी एप्लीकेशन से डेटा शेयर कर रहे हो जो कि विद इन आपका मान के चलो तो 20 मीटर 10 मीटर के अंदर, अंडर द 10 मीटर, तो 10 मीटर के अंदर अंदर जो आपकी कनेक्टिविटी होती है, या मान के चलो आप वायरलेस जो आपका कीबोर्ड और माउस है वो भी आप कनेक्ट करते हो अपने फ़ोन के साथ या अपने लैपटॉप के साथ, तो उसको भी हम लोग पर्सनल एरिया network बोलते हैं। तो अगर आप यहाँ पे पर्सनल एरिया network डालो दो तो कुछ आपको इस तरह की इमेज मिलेगी, पर्सनल एरिया network. और अगर आप यहाँ पे इमेज पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का आपको <clears throat> मिलेगा। जैसे आप अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर ले तो आपके वायरलेस हेडफोन, आपके माउस, अपने प्रिंटर, वायरलेस वाले प्रिंटर, ये सारे हमारे पर्सनल एरिया network के अंडर आते हैं। इसके बाद जो अगला network टाइप है which is SAN network. SAN होता है हमारा स्टोरेज एरिया network. अब एज पर network इंजीनियर हमारा सैन से रिलेटेड कोई हमारा काम होता नहीं है, uh, या ये सैन एक डिवाइस होता है, मैं बता दूं कि एक, एक डिवाइस होता है जहां पे आपका डेटा को स्टोर किया जाता है। तो ये काम जो, और ये जो सैन जो डिवाइस मैनेज करता है वो सर्वर टीम मैनेज करती है। We don't look into this कि हमें इसको देखना नहीं होता है, बट हाँ जो आईपी की कॉन्फ़िगरेशन है जब जो प्रोटोकॉल इस पे काम करते हैं वो हमारे को थोड़ा जानना होता है। बट ये सैन होता क्या है, किस तरीके से काम करता है, वो मैं आपको समझाता हूँ। देखो एक बड़े ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्या होता है कि मान के चलो कि इस एक बड़े ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत सारे सिस्टम लगे हुए हैं, ठीक है। अब ये सिस्टम में जो भी यूजर लॉगिन करेगा वो अपना जो भी ऑफिस वर्क होगा वो काम करेगा और करने के बाद डेटा को क्या करेगा, सेव करेगा। अब डेटा को अगर उसने सेव किया, मान के चलो इसने इसी सिस्टम पे सेव कर दिया और वो अगले दिन आता है और इस सिस्टम पे ऑलरेडी कोई बंदा बैठा हुआ है पहले से, तो उसको क्या होगा, दूसरे सिस्टम पे लॉगिन करना पड़ेगा। अब दूसरे सिस्टम पे लॉगिन तो कर लिया, प्रॉब्लम कि जो कल का जो डेटा था वो इस सिस्टम पे पड़ा हुआ है, तो इसका काम क्या होगा, ये यूजर उस जो कंपनी में जो भी डेस्कटॉप सपोर्ट या जो भी आईटी सपोर्ट इंजीनियर होगा उसको बोलेगा कि भाई कल मैं यहाँ पे बैठा था, मेरा डेटा था यहाँ पे, आप मुझे वो डेटा दे दीजिए। तो वो पेन ड्राइव या वो जो भी एक तरीके से वो डेटा को आपको इस सिस्टम पे दे के जाएगा। और आज आपने सारा का सारा काम इस सिस्टम पे कर लिया, आ, आपने आज सारा काम इस सिस्टम पे करके चले गए घर। अब अगले दिन आते हो फिर देखते हो कि यहाँ पे फिर से कोई बंदा बैठा हुआ है। अब आप ये वाला सिस्टम पे फिर से बैठ जाते हो, फ्री था ये, इसमें बैठ गए आप। लेकिन फिर प्रॉब्लम वही कि जो डेटा था वो यहाँ पे सेव था तो अब आप क्या करोगे, फिर से आईटी सपोर्ट वाले को बोलोगे, फिर वो डेटा आपको देगा। सबसे बड़ा प्रॉब्लम कि यहाँ पे डेटा जो है सेंट्रलाइज नहीं है। दूसरा, चलो आज आप यहाँ पे बैठे थे, आपकी शिफ्ट खत्म हो गई, आप चले गए। अब दूसरे शिफ्ट में जो बंदा आया उससे क्या हुआ, ये सिस्टम क्रैश कर गया। तो क्रैश कर गया तो उसका तो डेटा गया ही गया, आपका डेटा भी गया। तो प्रॉब्लम है यहाँ पे डेटा को लेके। तो इसीलिए बड़ी बड़ी कंपनियां क्या करती हैं, अपने network में एक डिवाइस एलोकेट करती है जिसको बोलते हैं हम SAN, SAN device, storage area network. अब इस जो डिवाइस में ना क्या होता है, मल्टीपल हार्ड डिस्क लगी होती हैं, ये सारी हार्ड डिस्क है, ठीक है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ दिखता कैसे है। तो इसमें बहुत सारी मल्टीपल हार्ड डिस्क लगी होती हैं और ये इसके अंदर क्या होता है कि इसमें मिररिंग वगैरह करी होती है, वो हमारा सर्वर टीम ही देखती है, क्योंकि मैं ऑलरेडी इस पे काम कर चुका हूँ इसलिए मैं आपको ये सारी चीज़ें डिटेल में समझा पा रहा हूँ। अब क्या होता है कि जो डेटा आपका यहाँ पे सेव होता है, तो ये सारा का सारा डेटा, ये क्या होता है, ये जो सेंड डिवाइस है इसमें आप केबल कनेक्ट करके इसको एक स्विच में लगा दिया जाता है, वो भी हम लोग देखेंगे स्विच क्या होता है। और सारे डिवाइस आपके यहाँ से स्विच से कनेक्ट होते हैं। तो आपका जितना भी डेटा स्टोर होगा वो सारा का सारा इस सेंट्रलाइज सर्वर पे होगा। इससे फायदा क्या हुआ कि अगर आपका ये डेट, ये सिस्टम क्रैश भी हो गया तो डेटा आपका इस लोकेशन पे पड़ा हुआ है। अब इसमें जो मल्टीपल हार्ड डिस्क लगी हुई है, इनका भी काम क्या होता है कि जो डेटा इस हार्ड डिस्क में पड़ा हुआ है ना, उसका एक कॉपी इस वाले हार्ड डिस्क में भी पड़ा होगा, उसका कॉपी इस वाले हार्ड डिस्क में भी पड़ा होगा, जिससे क्या होगा कि अगर इसमें भी कोई हार्ड डिस्क फेल होता है तो डेटा आप इस वाले हार्ड डिस्क से रिट्रीव कर सकते हो। So this is the SAN device, storage area network बोलते हैं इसको हम लोग। अगर आप इसी को यहाँ पे डाल दो सैन डिवाइस, तो आपको इस तरह के डिवाइसेस देखने को मिलेगा जिसमें मल्टीपल हार्ड डिस्क लगी होती है। ये देखो, अगर मैं यहाँ पे कोई इमेज आपको दिखाऊं, ये इस तरीके से देखिए, यहाँ पे देखिए मल्टीपल सैन लगी हुई है, क्योंकि अगर एक बॉक्स फेल हो गया तो दूसरे बॉक्स को भी आप कर सकते हो। तो network में रिडंडेंसी बहुत ज़रूरी है। तो अभी आगे चल के हम लोग सीखेंगे रिडंडेंसी network में कैसे बनाया जाता है, ठीक है। अगर अगर एक डिवाइस भी अगर आपका फेल हो गया तो भी आपके network में आउटेज नहीं मिलेगा। तो ये आपकी सैन डिवाइस होती है। अगर मैं किसी भी एक सैन डिवाइस को ओपन करूं, या अब इसी को कर लेते हैं, इसको ओपन करते हैं एक न्यू टैब पे, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे थोड़ा सा इमेज ब्लरिंग है, बट देखो यहाँ पे मल्टीपल हार्ड डिस्क लगी हुई है। ये हार्ड डिस्क वन लगी है, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven hard disk लगी हुई है, और ये इसका डिस्प्ले है, ठीक है। तो ये जो मैनेज करती है सर्वर टीम मैनेज करती है, हमारा कोई लेना देना नहीं होता, बट इसमें जो network पोर्ट्स लगे हुए हैं इनको हमें स्विच से कनेक्ट करना होता है, बस हमारा इतना काम होता है। और जो भी आईपी एड्रेस होता है वो हम उसको दे देते हैं, अपना काम करना, हमारा कोई इससे लेना देना नहीं है, ये सर्वर टीम मैनेज करती है। लेकिन इस ये डिवाइस network में अगर लगा होगा तो आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है और इसका काम क्या है, ठीक है। तो ये हमारा होता है सैन डिवाइस। तो यहाँ पे किसी को कोई डाउट है, ये सैन, मैन, कैन, पैन जितना भी मैंने अभी तक डिस्कस किया है, एनीवन क्लियर हो रही चीजें?
Please guys acknowledge. Priya ji आपको क्लियर है? मंसूर, रैपी, बनन जी,
Yes sir.
Okay ठीक है। नाउ अब जो नेक्स्ट पॉइंट है वो ये है कि network में हमारे पास जो डिवाइसेस होती हैं, network devices, आ, एक सेकेंड, कोई तो आया है इस टाइम पे, अच्छा आरिफ जी आया, ठीक, हाँ जी मंसूर जी,
Hello. Uh, hello. Uh, Nayan, actually, I inform Altaf, uh, he also going to join right now.
Okay Yes Yes yes, ठीक ठीक ठीक, हाँ
Okay. Okay. He already joined. Please, can you just uh, explain him uh, like introduction, what you ex- जो भी explain करें आप इतनी देर से उनको भी explain कर दो, फिर उन्होंने कंटिन्यू करेंगे।
हाँ हाँ ठीक है, मैं कर देता हूँ, ठीक है, मैं थोड़ा सा ब्रीफली एक्सप्लेन कर देता हूँ, बाकी ये वीडियो दोबारा देख लेंगे तो उनका क्लियर हो जाएगा, ठीक है ठीक है।
ओके, ठीक ठीक।
अभी तक हमने जो अभी जस्ट ज़्यादा कुछ हमने स्टार्ट नहीं किया, हमें हमने अभी तक डिस्कस किया है टाइप ऑफ networks के बारे में। अ, एक बार म्यूट कर लीजिए ताकि आपको क्लियरेंस मिले। हाँ, थैंक यू सो मच। तो टाइप्स ऑफ network के बारे में अभी हमने डिस्कस किया, जिसमें हमने लैन क्या होता है, ठीक है, मैन क्या होता है, कैन क्या होता है, देन हमारा वैन network किसे बोलते हैं, ठीक है, और इसके बाद हमारे पास सैन network क्या होता है और, अ, पैन network क्या होता है। ये टाइप्स ऑफ network है, कुछ ज़्यादा बड़ा उसमें नहीं है। आपको ये वीडियो मैं दोबारा, अ, जब after the class I will, uh, give it to all of you, तो वहाँ पे आप इस वीडियो को देखिए, जो स्टार्टिंग के जो पाँच सात मिनट है, अल्ताफ जी आप इसको थोड़ा देख लीजिएगा तो आपको पता लग जाएगा कि लैन क्या होता है, मैन क्या होता है, ठीक है, टाइप्स ऑफ network. और अगर आपको देख के अगर समझ में नहीं आएगा तो आप नेक्स्ट क्लास में फिर जब हम स्टार्ट करेंगे तो स्टार्टिंग में मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर दूँगा। बहुत ईजी है, कोई ज़्यादा हमने अभी तक कवर किया नहीं है, ठीक है। अभी हम जो डिस्कस कर रहे हैं विच इज़ network devices के बारे में कर रहे हैं, ठीक है। अब network devices में कौन-कौन सी डिवाइसेस होती हैं, तो वापस से हम ऑफिशियल अपनी, अ, उस पे चलते हैं, एग्जाम टॉपिक पे, अ, इस पे, ठीक है। अ, इस पे हमने ये डाउनलोड किया था, तो यहाँ पे ये आप देख सकते हो, ये जो आपके डिवाइसेस हैं इनके रोल हैं क्या है, इनके फंक्शन क्या है, इनके क्या कंपोनेंट्स हैं। ये network के बेसिकली कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, बट ये जो आप देख रहे हो जैसे कि राउटर क्या होता है, लेयर टू लेयर थ्री स्विच क्या होती है, नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल क्या है, अभी हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। देखो जो भी चीज़ अभी मैं डिस्कस करूँगा तो देखो कुछ चीज़ें हैं जो अभी आपको समझ में आ रही होंगी और कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझ में अभी नहीं भी आ रही होंगी, तो घबराना नहीं है क्योंकि network जो है वो स्मॉल स्मॉल डॉट्स होते हैं, ठीक है।
और जो चीज़ आपको अभी यहाँ पे नहीं समझ में आई है वो आपको यहाँ समझ में आएगी, क्योंकि ये एक दूसरे से कोरिलेट होते हैं, ठीक है। जैसे मैं अगर मैं अभी राउट डिवाइसेस जब पढ़ाऊंगा तो मैं जैसे बोलूँगा कि ये लेयर थ्री होता है, ये लेयर टू होता है, ठीक है। तो अब आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि लेयर थ्री क्या होता है, कुछ लोगों को नहीं आता होगा, कुछ को आता होगा। तो उसके बारे में भी हम लोग डिटेल में आगे चल के सीखेंगे। सिर्फ अभी क्या करना है, जो मैं बोल रहा हूं उसको सिर्फ ऑब्जर्व करना है और कॉन्टिन्यूसली हम इन्हीं चीज़ों को बार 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 रिपीट करेंगे, फिर भी उसका प्रैक्टिकल कराऊंगा, फिर उसको दोबारा से रिपीट करेंगे। तो ये चीज़ें फिर आपको यूज टू होनी शुरू हो जाएंगी, फिर आपको आने वाले दस से पंद्रह दिन में ये चीज़ें एकदम स्मूथ आनी शुरू हो जाएंगी। इनिशियली क्या होता है, network को जब हम लोग पढ़ते हैं, मैं ये चीज़ इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपका माइंड इस चीज़ के लिए प्रिपेयर हो जाए, क्योंकि जब आप पढ़ते हो तो कुछ चीज़ आपके समझ में नहीं आएंगी, फिर आपको लगेगा यार networking तो बहुत मुझे हार्ड लग रही है। हार्ड कुछ नहीं है, क्योंकि कुछ चीज़ें जो है आपको थोड़ी देर के बाद या कुछ टाइम के बाद चीज़ समझ में आएंगी, क्योंकि हम उसको चीज़ बार बार रिपीट कर रहे होंगे अपनी क्लासेस में, दिस वे, ठीक है। <coughs> तो network डिवाइस में मैं सबसे पहले बात करूंगा राउटर की। राउटर क्या होता है उसको बात करने से पहले मैं आपको पहले राउटर दिखा देता हूं। सिस्को राउटर, इमेज पे क्लिक करते हैं तो ये आपके सिस्को के राउटर रखे हुए हैं। देखिए ये राउटर है, open image in a new tab. तो दिस इज द राउटर, बहुत अच्छी पिक्चर है। और ये जो राउटर है ये राउटर का बैक साइड है और इसी में सारी आपकी कनेक्टिविटी होती है। तो ये आपका क्या है, सिस्को का राउटर। देखो अभी आपको बता दूं कि कभी भी आप किसी कंपनी में जाओगे तो आपसे ये नहीं बोलेगा कि आपको कौन सा राउटर मुझे लगाना है मुझे बताओ, कभी भी नहीं होता है। सबसे पहले देखो कि हर कंपनी के अंदर एक होती है रिक्वायरमेंट। जैसे कि एग्जांपल, आपको एक लैपटॉप चाहिए, तो जब आपको लैपटॉप चाहिए तो लैपटॉप को यूज करने से पहले आपको उसका रीजन पता होना चाहिए कि आपको लैपटॉप किस पर्पस के लिए चाहिए। मेन होना चाहिए पर्पस, कि आप उसको मेलिंग वगैरह या नॉर्मल घर के यूज के लिए ले रहे हो, या आप उसके अंदर कोई एनिमेशन जैसी चीज करने जाओगे। तो जैसी चीज आप आपकी रिक्वायरमेंट होगी उसके हिसाब से आपकी हार्डवेयर क्वालिटी आपकी बढ़ जाएगी। एग्जाम्पल के लिए हमारे पास एक एट थाउजेंड का फोन है और एक मेरे पास आईफोन है, दोनों का काम क्या है? Calling, photo, video, like this. इसके अलावा दोनों फोन से आप कुछ एक्स्ट्रा नहीं कर सकते। वही चीज करते हो जो इस वाले फोन से कर रहे हो, वही चीज आप इस पे भी कर पा रहे हो। फर्क क्या है दोनों में? फर्क है दोनों के हार्डवेयर क्वालिटी का। <clears throat> आप यहां से वीडियो अच्छी बना सकते हो, है ना, इसके अंदर फोटो अच्छी खींच सकते हो, इसमें थोड़ा सा आपको लो क्वालिटी का मिलेगा। तो यहाँ पे आपकी रिक्वायरमेंट डिपेंड करता है कि आपको फोन किस पर्पस के लिए, अगर आपको किसी ब्लॉगिंग वगैरह के पर्पस के लिए लेना है या वीडियोग्राफी पर्पस के लिए लेना है तो आप आठ हज़ार वाला फोन थोड़ी यूज करोगे। अब तो फिर आपको आईफोन जैसा या फिर महंगे फोन चाहिए जिसमें कैमरा क्वालिटी अच्छा होगा। इसी तरीके से कंपनी में जब डिवाइसेस लगती हैं तो वहां पे डिपेंड करता है कंपनी का साइज क्या है।
कंपनी स्मॉल साइज कंपनी है, कंपनी मिड साइज कंपनी है, या कंपनी लार्ज कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है, तो उसके हिसाब से आपके जो devices हैं <coughs> उनकी हार्डवेयर क्वालिटी चेंज हो जाती है। तो ऑब्वियसली काम तो सबका सेम ही है, जो स्मॉल साइज का राउटर होगा उसका काम भी वही होगा जो मिड साइज कंपनी में राउटर लगा होगा, लेकिन फर्क है इसके हार्डवेयर क्वालिटी का। यहाँ पे आपके नंबर ऑफ प्रोसेसिंग थोड़ी कम होगी, यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोसेसिंग पैकेट की ज्यादा होगी। तो according to your requirement to requirement आपकी devices की जो हार्डवेयर क्वालिटी वो बढ़ जाती है। तो अभी के लिए हमें ये जानना जरूरी नहीं है कि अगर हमें कंपनी में अगर devices लगाना हो राउटर तो कौन सा राउटर लूंगा, वो आपको अभी जानना नहीं है। तो ये आपका सिस्को का राउटर है, राउटर कुछ इस तरीके से दिखता है। इसमें आपको पीछे एक यहाँ पे देख रहे हो जिसको, जिसमें आपको सिस्को का मॉडल नंबर लिखा रहा है 1841, ये काफी पुराना मॉडल है। और इसमें एक ये पावर सप्लाई लगा हुआ है, this is a power supply button plug है, ये आपका ऑन ऑफ स्विच है। अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपके पास कुछ अलग से चार पोर्ट दिए हुए हैं कनेक्टिविटी के लिए। यहाँ पे भी आपके दो एक्स्ट्रा पोर्ट दिए हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक पोर्ट है जिसको कंसोल पोर्ट बोला जाता है, वो भी हम लोग समझेंगे क्या होता है। <coughs> एक यहाँ पे ऑक्स पोर्ट लगा हुआ है, और इसके अलावा यहाँ पे एक आपके पास एक ये पैनल दिया हुआ है कि अगर आपने ये सारे पोर्ट्स यूज कर लिए <coughs> तो फिर आपके पास मान के चलिए छह पोर्ट्स हैं। अब ये पोर्ट्स क्या है बाद में बात करेंगे। ये टोटल छह पोर्ट है जो हम लोग कनेक्टिविटी के लिए यूज करते हैं। अब अगर आपके ये पोर्ट यूज हो गए, अब आपको पोर्ट और बढ़ाने हैं, तो आपके पास ये पैनल होता है, इसको यहाँ से स्क्रू को आप खोलेंगे और यहाँ से आपको ऐसे ही मार्केट में आपके इस तरह के पैनल लगे हुए आते हैं जिसको आपको प्लग एंड प्ले करना है। यहाँ पे लगा दोगे तो आपके पास जो पोर्ट्स हैं वो एक्स्ट्रा बढ़ जाएंगे। तो इस तरीके से आपका राउटर दिखता है। अब ये राउटर का काम क्या है, हम राउटर को लगाते क्यों हैं उसको समझते हैं। तो राउटर बेसिकली क्या है, router is a layer three device. अब ये लेयर थ्री क्या होता है वो हम लोग आने वाले टाइम में डिस्कस करेंगे जब मैं आपको ओएसआई मॉडल पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये आपका राउटर क्या है, router is a layer three device. It is use for it is used for connect it is used for connect two or more different networks together. यानी जो आपका राउटर होता है उसका यूज क्या होता है, जब दो या दो से ज्यादा networks को आपस में कनेक्ट करना होता है <clears throat> तो हमें नेट राउटर की रिक्वायरमेंट होगी। अब ये दो से ज्यादा network कैसे दिखते हैं, <clears throat> कैसे बोलेंगे कि वो भी हम लोग आगे चल के, तो अभी सिर्फ हम लोग इंट्रोडक्शंस ले रहे हैं कि ये राउटर का ये काम है। फ्यूचर में हम सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में काम करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे और प्रैक्टिकल भी करेंगे तो आपको और अच्छा समझ में आएगा। सिर्फ हम यहाँ पे थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं। तो राउटर क्या है, एक लेयर थ्री डिवाइस होता है जो कि दो से या दो से ज़्यादा networks को अगर जब आपस में कनेक्ट करना होता है तो हमें राउटर की रिक्वायरमेंट पड़ती है। Router router forward the packets. Router क्या करता है, पैकेट्स को फॉरवर्ड्स करता है। अब ये पैकेट्स क्या है वो भी हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे। तो ये पैकेट्स फॉरवर्ड करने के काम आता है। network में बहुत सारे पैकेट्स होते हैं जो राउटर क्या करता है, उनको एक network से दूसरे network में फॉरवर्ड करता है, स्विच करता है बेसिकली। चौथा point, router maintain a table. Router एक टेबल को मेंटेन करता है called routing table. Routing table यानी राउटर जो पैकेट्स को फॉरवर्ड करता है networks में, एक network से दूसरे network में, वो राउटिंग टेबल को देखने के बाद या राउटिंग टेबल को यूज करके ही वो डिसीजन लेता है। जैसे कि आ, मान के चलो कि एक बिल्डिंग है और आपने यहाँ पे एक होम गार्ड बिठा रखा है, हाँ, एक गार्ड बैठा हुआ है और इसके पास एक रजिस्टर है जिसमें इस बिल्डिंग में बहुत सारे कमरे हैं, ठीक है, या बहुत सारे ऑफिसेज हैं। <coughs> अब कौन बंदा कहाँ बैठा हुआ है, ठीक है, कौन सा वर्कर किस जगह पे बैठा हुआ है, कौन से पैनल पे बैठा हुआ है या कौन से कैबिन में बैठा हुआ है, उसकी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे होती है। तो एक बंदा आता है, बोलता है कि भाई मुझे यहाँ पे जाना है, एक्स वाई जी बंदे से मिलना है, तो ये बंदा अपना रजिस्टर चेक करता है, बोलता है आप यहाँ चले जाओ। तो ये जो है ये क्या है, राउटर। इसने क्या किया, एक पैकेट आया, एक इंफॉर्मेशन आई जो उसने देख के राउटिंग टेबल को देख के आगे फॉरवर्ड कर दिया। इसी तरीके से राउटर भी काम करता है। राउटर के पास जब कोई पैकेट आता है, उस पैकेट के अंदर एड्रेस चेक करता है, एड्रेस चेक करने के बाद उसको अपनी टेबल से मैच करता है और मैच करने के बाद उसको network में फॉरवर्ड कर देता है, एक network से दूसरे network में। कैसे करता है वो सारी चीजें हम आने वाले टाइम में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये था हमारा राउटर। राउटर के बाद जो अगला जो डिवाइस है विच इज स्विच. अभी स्विच कैसा होता है, सेम इसी तरीके से दिखता है। अगर मैं यहां पे बोलूं सिस्को स्विच, एंटर, तो ये आपके सिस्को के स्विच है। अब ये भी दिखने में राउटर की तरह ही है, बट फर्क क्या है, <coughs> स्विचेस में पोर्ट्स ज्यादा होते हैं, राउटर में पोर्ट्स कम होते हैं। स्विच का काम क्या होता है उसको देखते हैं। Switch connect multiple devices together.
यानी जो आपके मल्टीपल डिवाइसेस हैं, सपोज आपके पास दस कंप्यूटर हैं, उनको network में कनेक्ट करना है, तो कैसे करोगे? तो आपको एक network में क्या लेना पड़ेगा, एक स्विच लेना पड़ेगा, और स्विच से आप क्या करोगे, आपके जितने भी डिवाइसेस हैं उसको क्या करोगे, कनेक्ट करोगे। तो स्विच का काम होता है मल्टीपल डिवाइसेस के बीच में कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना। स्विच जो होता है, <clears throat> switch can work in single network. देखो जो हमारा राउटर था वो मल्टीपल networks को कनेक्ट करने के लिए काम आता था, लेकिन स्विच से आप एक सिंगल network कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। स्विच का काम है मल्टीपल डिवाइसेस को कनेक्ट करना और उन मल्टीपल डिवाइस को कनेक्ट करके एक सिंगल network बनाता है। ध्यान से समझना, एग्जाम्पल बता रहा हूं मैं यहाँ पे। मेरे पास एक ये स्विच है, इस स्विच से मैंने कुछ कंप्यूटर्स कनेक्ट कर दिए, तो ये कहलाएगा मेरा एक सिंगल network. मेरे पास एक और स्विच है और यहां पे मेरे पास डिफरेंट कंप्यूटर्स हैं और ये मेरे दो डिफरेंट लैन हो गए। ये मेरा लैन वन हो गया, ये मेरे पास लैन टू हो गया। अब आप बोलोगे सर ये बिल्डिंग में बोल रहे थे आप, बिल्डिंग के अंदर भी तो डिफरेंट डिफरेंट आपके स्विचेस लगे होते हैं, ठीक है। एक स्विच से जितने भी डिवाइसेस कनेक्ट करते हो आप लोग, उसको सिंगल लैन बोलते हैं। तो मेरे पास अगर दो स्विच है तो दो डिफरेंट लैन हो गए, ठीक है। मान के चलो कि ये मेरा network ए है, ये मेरा network बी है। network ए के अंदर जितने भी कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड हैं ये आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं। network बी में जितने भी सिस्टम आपस में कनेक्टेड हैं ये आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं। बट अगर मैं चाहूं कि network ए और network बी के सिस्टम आपस में कम्युनिकेट कर पाए, तो मैं अगर यहां से डायरेक्टली कनेक्ट कर दूं नहीं होगा, क्योंकि स्विच का काम होता है एक सेम network में कम्युनिकेशन करवाना। दो डिफरेंट network के बीच में स्विच को अगर मैं कनेक्ट भी कर दूंगा तो भी कम्युनिकेशन नहीं करेंगे। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इनके बीच में राउटर कनेक्ट करना पड़ेगा। This is the router.
ये राउटर है। तो जब मैं राउटर को हम लोग गोल ऐसे सर्कल में इसको रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि अगर मैं ऐसे ही बना दूंगा तो स्विच जैसे लगेगा, तो मैंने इसलिए इसको गोल कर दिया और राउटर को हम लोग सर्कल में रिप्रेजेंट करते हैं। तो अब जो डिफरेंट network को बीच में अगर मुझे कम्युनिकेशन कराना है तो बीच में मुझे क्या लगाना पड़ेगा, एक राउटर लगाना पड़ेगा। और ये राउटर क्या करेगा, इन दोनों network के बीच में कम्युनिकेशन करवाएगा। लेकिन स्विच का काम क्या है, डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करना और इन डिवाइसेस के बीच में आपस में कम्युनिकेट कराना। दो different switch call as a different LAN. हाँ, अगर मैं ये बोलूं कि मेरे पास एक ये स्विच है, इस स्विच में बहुत सारे कंप्यूटर्स हैं और ये सभी के सभी network ए है। अब network ए में मुझे और सिस्टम कनेक्ट करने हैं, इस स्विच में जितने पोर्ट थे खत्म हो गए, तो मैं क्या करूंगा, एक केबल से और एक और स्विच कनेक्ट करूंगा और यहां पे मैं और डिवाइसेस कनेक्ट करूंगा। ये भी network ए का ही पार्ट है, this is also a network A, ठीक है। लेकिन हमने क्या किया, अपने network को एक्सटेंड कर दिया। तो क्या मैं इसको दो लैन बोलूंगा? No, I will call a single LAN. ये मेरा सिंगल लैन है, ये पूरा एक लैन है। क्यों? क्योंकि these all system connected a network A, क्योंकि ये network ए का पार्ट है। अब ये कैसे है वो भी हम लोग आगे चलेंगे। <coughs> ऊपर वाले सेक्शन में दो डिफरेंट लैन थे, क्यों? क्योंकि ये network ए है, ये network बी है। अभी network बी मैं कैसे कॉल कर रहा हूं वो भी हम लोग आगे पढ़ेंगे। सिर्फ मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, दो स्विच के अंदर डिफरेंट network भी हो सकते हैं। अगर डिफरेंट network तो डिफरेंट network बोलेंगे उनको हम लोग, और अगर सेम network है तो उसको सेम network ही बोलेंगे हम लोग, ठीक है। तो एक स्विच के अंदर यहाँ पे अब देखो तो यहाँ पे लैन वन है, यहाँ पे लैन टू है। क्यों है? क्योंकि network A network B different networks हैं। बट मेरे पास ऐसा रिक्वायरमेंट आती है कि मेरे पास एक ही network है बट डिवाइसेस मेरे पास ज़्यादा हैं, स्विच के अंदर पोर्ट्स कम है, तो मैं एक केबल और कनेक्ट करूंगा, एक एक्स्ट्रा स्विच लगाऊंगा और वहां भी मैं डिवाइसेस कनेक्ट करूंगा। इसको मैं एक सिंगल network ही बोलूंगा क्योंकि सारे के सारे सिस्टम network ए का पार्ट है। सबको समझ में आ रहा है गाइस? किसी के ऊपर से तो कोई चीज जा नहीं रही ना? <coughs> प्लीज एक्नॉलेज कर दीजिए, क्यों क्योंकि ऐसा ना हो कि मैं सिर्फ बोलता चला जाऊँ और आपके कुछ समझ में आए ना, फिर उसका कोई बेनिफिट नहीं है। आतिफ जी, प्रिया जी, मनन जी, मंसूर जी, सबको, रकीब, ओके ठीक है। नाउ सी, अगला जो डिवाइस है, अच्छा स्विच के ऊपर अभी हम बात करें तो स्विच का काम है मल्टीपल डिवाइसेस को कनेक्ट करना, ठीक है। दूसरा जो हमारा स्विच होता है ना, Switch maintain a table, ये भी एक टेबल मेंटेन करता है, call MAC address table, MAC address table. Router routing table maintain करता है और जो आपका स्विच है वो मैक एड्रेस टेबल मेंटेन करता है। अब ये मैक एड्रेस टेबल कैसा होता है, कैसे इस पे काम करते हैं, आने वाले टाइम में डेफिनेटली डिस्कस करेंगे। <clears throat> अगला <clears throat> अगला क्या है हमारा, अच्छा स्विच की बात कर रहे हैं दोबारा से हम लोग। अभी जो स्विच है ना, ये दो टाइप के हो सकते हैं network में। एक होता है आपका लेयर टू स्विच और एक होता है हमारा लेयर थ्री स्विच। <clears throat> दोनों में क्या डिफरेंस है, देखो अभी हम उस स्टेज पे नहीं पहुँचे हैं कि मैं अभी आपको डिफरेंस समझा पाऊँ, राइट। तो लेयर टू लेयर थ्री स्विच को हम तब समझेंगे जब हम एक कॉन्सेप्ट को सीखेंगे राउटिंग, है ना। और जब हम राउटिंग खत्म करने के बाद जब हम जब स्विच में मूव करेंगे तब मैं आपको इनके बारे में डिफरेंसेस सिखाऊँगा। अगर मैं अभी सिखाना चाहूँ तो अभी भी बता सकता हूं, लेकिन उस जो चीजें मैं अभी बताऊँगा वो उनमें से मुश्किल से कुछ चीजें आपको समझ में आए, कुछ चीज बिल्कुल भी ना आए। तो मैं ये चाहता हूं कि मैं उस टाइम पे इस चीज को डिस्कस करूं जब आप उस टाइम कैपेबल हो चीजों को समझने के लिए। तो लेयर टू स्विच में और लेयर थ्री स्विच में क्या डिफरेंस है, कहाँ पे लेयर टू यूज होता है, कहाँ पे लेयर थ्री स्विच यूज होता है, वो भी हम आने वाले टाइम में डिस्कस करेंगे। तो लेयर टू लेयर थ्री स्विच के बारे में बस ये बता दिया कि जो टाइप्स ऑफ स्विचेस हैं वो दो टाइप के होते हैं, दोनों दिखते भी सेम तरीके से हैं। अगर मैं यहाँ पे जाके गूगल करूँ और मैं यहाँ पे गूगल पे दूँ सिस्को लेयर टू स्विच, ये लेयर टू स्विच है, सेम वैसा ही दिखता है। अब मैं यहाँ पे लेयर थ्री भी लिख देता हूँ, ये देखो। अब आप बोलोगे तो सेम दिखने में लग रहा है, यस दिखने में दोनों सेम लगते हैं, लेकिन दोनों का वर्किंग बिहेवियर डिफरेंट है। किसी स्विच को देख के मैं कैसे पता लगाऊँगा कि ये लेयर थ्री लेयर टू है, तो स्विच के मॉडल नंबर से पता लगता है। तो <clears throat> जो लेयर टू स्विचेस होते हैं उसका जो मॉडल नंबर होता है वो टू नाइन सिक्स जीरो या फिर बोल दीजिए आप ट्वेंटी नाइन हंड्रेड सीरीज के होते हैं, यानी ट्वेंटी नाइन से जो स्टार्ट होते हैं जो नंबर्स जिन स्विचेस के, वो लेयर टू स्विच होते हैं। आप स्विच का मॉडल नंबर देखो समझ जाओगे। तो मॉडल नंबर के आगे जैसे टू नाइन सिक्स जीरो काफी फेमस स्विचेस हैं आज की डेट में, और मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन जो भी पुराने ऑर्गेनाइजेशन हैं उनमें ये स्विचेस आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। Two nine six zero it's a famous switch of the Cisco. और जो 2960 स्विचेस होते हैं वो लेयर 2 स्विचेस होते हैं। और three five, thirty five hundred, thirty six hundred, thirty seven hundred, thirty eight hundred, यानी जो 35 से ऊपर की जो सीरीज है 3500, यहाँ पे जीरो जीरो लिखा, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, जैसे 3560 हो गया, है ना। मतलब आपको 3500 का मतलब है कि स्टार्टिंग में 35 है, यहाँ कुछ भी हो सकता है, 3600 यहाँ कुछ भी हो सकता है। तो अगर 3500, 3600, 3700, 3800 सीरीज के जो स्विचेस होते हैं वो अगर हैं तो उसको हम लोग लेयर 3 स्विच बोलेंगे। <coughs> स्टार्ट 2 से, स्टार्ट 3 से, दैट इज वाई एक और तरीका है पहचानने का ना। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये है मेरा 38500। अब आप बोलोगे कि एक स्विच आता है 4800 सीरीज के, तो क्या वो लेयर 4 स्विच हो जाएगा? नहीं नहीं, वो भी लेयर 3 स्विच होगा। मतलब अबव 3500 जितने भी स्विचेस होंगे वो हमारे, अ, लेयर 3 स्विच होते हैं, ठीक है। ये पोर्ट्स आपके जो आते हैं डिपेंड करता है स्विच के ऊपर, 24 पोर्ट का स्विच भी आता है, 48 पोर्ट का भी आता है, इससे भी बड़े स्विचेस आते हैं। दिखाऊं, एक होता हमारे पास नेक्सस स्विचेस सिस्को, ये देखिए ये भी स्विच है, ये बड़े-बड़े डेटा सेंटर में लगाया जाता है इस तरह के स्विचेस। ये स्विचेस देख रहे हो आप, ये बड़े-बड़े डेटा सेंटर में लगाया जाता है। अब ये स्विच में और आपका जो लेयर 2 का या लेयर 3 का जो सिंपल सा एक छोटा सा बॉक्स था, इस स्विच में जमीन आसमान का फर्क है। ये जो स्विचेस है ये हाइट में भी काफी बड़े होते हैं, रैक में बड़े, अ, लगते हैं। अब ये कहाँ पे लगते हैं? ये लगते हैं आपके डेटा सेंटर में। अब कौन से डेटा सेंटर? जितने बड़े-बड़े एमएनसीज होते हैं, जैसे सिस्को जैसी कंपनी हो गई, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनी हो गई, और भी हमारे जैसे कि, अ, कंपनीज है जैसे कि टीसीएस हो गया, विप्रो हो गया, एचसीएल हो गया, इन कंपनी के डेटा सेंटर में ये स्विचेस लगे होते हैं। और इन स्विचेस के साथ जो आपके हैवी सर्वर्स होते हैं, है ना, जो बड़े-बड़े सर्वर्स होते हैं, वो इससे कनेक्ट किए जाते हैं, क्योंकि ये स्विचेस आपके हायर एंड के स्विचेस होते हैं, इनमें इनकी प्रोसेसिंग पावर काफी अच्छी होती है, लैक्स ऑफ राउट्स पैकेट्स एक टाइम पे प्रोसेस कर सकते हैं। अब डेटा सेंटर में अगर आप ऐसे छोटे स्विचेस लगा दो ना, तो ये 2 मिनट में आग पकड़ लेंगे, क्योंकि इतनी प्रोसेसिंग पावर नहीं होती है। ये कहाँ पे लगते हैं ये भी मैं बताऊंगा। ये तो आपका डेटा सेंटर में लगता है, ये स्मॉल ऑफिसेज में लगता है। आपके पास एक ऑफिस का बिल्डिंग है, ये 5 फ्लोर है, इनको कनेक्ट करना है, तो एक फ्लोर पे एक स्विच लगा दो, 5 फ्लोर पे 5 स्विच लगा दो, इन स्विच को आपस में कनेक्ट कर दो, यहाँ पे डिवाइसेस कनेक्ट कर लो इस तरीके से। तो आपकी बिल्डिंग के अंदर जो कंप्यूटर्स कनेक्टेड होते हैं वो आपके लेयर 2 या लेयर 3 स्विचेस से कनेक्टेड होते हैं। लेकिन <clears throat> डेटा सेंटर में जो बड़े-बड़े हार्डवेयर सर्वर जो कनेक्टेड होते हैं वो आपके इन स्विचेस से कनेक्ट होते हैं। कभी भी आपको एक बड़े से डेटा सेंटर में जाने का मौका मिले तो आप देखना वहां पे जो स्विचेस लगे होंगे <clears throat> वहां पे आपको ऐसे स्विचेस मिलेंगे जो कि बड़े-बड़े सर्वर से कनेक्टेड होंगे।
तो हर डिवाइस का अपना अपना एक रोल होता है, ठीक है। अब इन स्विच का ऑब्वियसली ये स्विच को कॉन्फ़िगर करने का तरीका थोड़ा सा अलग होगा, इस स्विच को कनेक्ट करने का तरीका अलग होगा, क्योंकि ये डेटा सेंटर में यूज किया जाता है और सिस्को का अलग से ही एक डेटा सेंटर का ट्रैक है। तो अगर आपको डेटा सेंटर में काम करना है इन फ्यूचर के, हाँ मुझे डेटा सेंटर सीखना है, डेटा सेंटर में काम करना है, तो फिर आपको डेटा सेंटर का ट्रैक आपका ccna का, सिस्को का करना पड़ेगा। तो वहां पे आपको ये बड़े-बड़े स्विचेस को कॉन्फ़िगर करना सिखाया जाता है। ये नहीं है कि आपने अगर ये छोटा सा स्विच को कॉन्फ़िगर करना सीख गए तो आप इसको भी कॉन्फ़िगर कर लोगे, कॉन्फ़िगर कर लोगे बट आपको इसको सही तरीके से मैनेज आप नहीं कर पाओ, क्योंकि इसकी अलग से ही आ, इसको सिखाया जाता है, अलग से इसको पढ़ना पड़ता है, राइट। तो ये डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस हैं। इसी तरीके से राउटर भी मैं जो बात कर रहा हूँ, ठीक है, डेटा सेंटर की अगर मैं राउटर की बात करूँ तो देखो यहाँ पे डेटा सेंटर सिस्को राउटर, तो यहाँ पे भी आपको बड़े-बड़े राउटर्स देखने को मिलेंगे। <clears throat> ये तो स्विचेस हैं, यहीं पे कहीं पे आपको मिलेगा राउटर। हो काफी हैवी होते हैं देखने में, मतलब होते छोटे ही हैं बट काफी बड़े होते हैं साइज में as compare to other routers. तो <clears throat> उनके साइज, उनकी विड्थ काफी अच्छी होती है, उनमें काफी डबल ट्रिपल चार पावर सप्लाई लगी होती है। क्यों? क्योंकि अगर एक पावर सप्लाई फेल हो गया तो दूसरे पावर सप्लाई से आपको बैकअप मिलता रहेगा। तो इस तरीके से हमारे पास लेयर टू और लेयर थ्री स्विचेस होते हैं। मैंने दिखा दिया कैसा होता है। कुछ डेटा सेंटर स्विचेस भी होते हैं, उनकी सीरीज अलग होती है। ये हमारे पास लेयर थ्री स्विचेस के ये सीरीज होती है, लेयर टू की ये सीरीज होती है, ठीक है। तो ये स्विचेस के बारे में इतना ही रखते हैं, क्योंकि मैं जब हम स्विचेस को पढ़ेंगे इन फ्यूचर तो फिर हम डिटेल में स्विचेस को डिस्कस करेंगे, ठीक है। अच्छा, अगला जो डिवाइस है विच इज कौन सा, एक बार देख लेते हैं, नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल। चलिए इसी को डिस्कस कर लेते हैं। फायरवॉल क्या होता है, ये भी बहुत एक पावरफुल डिवाइस होती है। देखो, अगर आप networking कर रहे हो तो एक चीज समझ लेना कि आज की डेट में कोई भी कंपनी किसी भी network इंजीनियर को हायर करती है ना, तो वो चाहती है कि वो बंदा मल्टीटास्किंग जानता हो, मल्टी उसके अंदर स्किल्स हो। आप सिर्फ राउटिंग स्विचिंग के बेसिस पे जॉब मिल जाएगा, पॉसिबल नहीं है, ठीक है। एक बंदा कहता है कि मुझे राउटर भी आता, फायरवॉल भी आता, मैं और भी चीजें मैनेज कर लेता हूँ। कंपनी का कि मैं इसी को हायर करूंगा क्योंकि मुझे एक बंदे के मतलब पैसे में चार बंदा मिल गया, मतलब चार बंदों के पैसे मुझे एक बंदा मिल जाएगा ना। तो इसीलिए आपको मल्टीपल स्किल्स अपने अंदर डेवलप करनी पड़ेगी। तो अगर आप networking सीख रहे हैं तो फ्यूचर में आपको फायरवॉल को भी अडॉप्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज आपको मार्केट में या कंपनीज में सर्वाइव करने में बहुत दिक्कत आएगी, क्योंकि फायरवॉल आजकल छोटी से छोटी कंपनी भी यूज करती है। और अगर आप network को मैनेज करना जानते हैं तो कंपनी ये चाहती है कि आप उनके फायरवॉल को भी मैनेज करें, क्योंकि फायरवॉल के लिए वो बंदा अलग से तो नहीं बिठाएंगे। तो ये कड़वी सच्चाई है, ये होता है आज की डेट में आधे लोगों की नौकरी इसलिए चली जाती है कि उनके पास एक सिंगल स्किल्स के वजह से इस पर मार्केट में उतरते हैं और उनके पास प्रॉब्लम यही आ जाती है। क्योंकि ये चीज़ें मैं किसी और के बारे में नहीं बोलूंगा, मैं अपने बारे में बोलूंगा कि मैं भी इन चीज़ों को फेस कर चुका हूँ। दैट इज वाई आपको ये सब चीज़ें अडॉप्ट करनी पड़ेगी। अभी फायरवॉल होता क्या है? देखो, फायरवॉल आपकी एक सिक्योरिटी अप्लायंस होती है, अप्लायंस बोलो, डिवाइस बोलो, इट्स योर चॉइस। तो ये आपका एक फायरवॉल एक सिक्योरिटी डिवाइस होता है जो आपके network में इनकमिंग एंड आउटगोइंग ट्रैफिक्स को मॉनिटर करती है। इनकमिंग ट्रैफिक, आउटगोइंग ट्रैफिक क्या होती है? सपोज एक छोटा सा डायग्राम बनाऊं आपके सामने। मेरे पास एक स्विच है मेरे network में, इस स्विच के अंदर मेरे पास मल्टीपल कंप्यूटर्स कनेक्टेड है। इस स्विच से मैंने क्या किया, एक केबल निकाल के मैंने आगे एक फायरवॉल पे लगा दिया। ये फायरवॉल है, एफ डब्ल्यू लिख दिया मैंने, और इस फायरवॉल से मैंने कनेक्ट कर दिया आगे इंटरनेट। ठीक है, अब आप बोलोगे सर यहाँ पे राउटर कहाँ गया? राउटर को अभी छोड़ दो, अभी सिर्फ मैं आपको फायरवॉल का मतलब समझा रहा हूँ। ठीक है, अब इंटरनेट से जो भी ट्रैफिक, इंटरनेट से जो भी ट्रैफिक, मान के चलो कि यहां पे आपका एक सर्वर भी लगा हुआ है, आपके पास इस स्विच में आपके पास एक सर्वर लगा हुआ है और ये आपका वेब सर्वर है जहां पे आपकी कंपनी की वेबसाइट होस्टेड है। अब जो इंटरनेट में बैठे यूजर्स हैं वो क्या करेंगे, आपकी वेबसाइट्स को एक्सेस करेंगे। तो ट्रैफिक इंटरनेट से आपके ऑफिस की तरफ आ रही है। तो एक और यहां पे चीज ऐड करूंगा, ये जो आपका सेक्शन है ये वाला, इसको बोलेंगे हम LAN section, local area network, right. और ये जहां पे इंटरनेट कनेक्टेड है इसको हम बोलेंगे वैन सेक्शन, राइट, क्योंकि इंटरनेट है इन्वॉल्व तो वैन बोलेंगे। तो जब आपके ट्रैफिक वैन से लैन की तरफ आती है तो उस ट्रैफिक को बोलते हैं हम इनकमिंग ट्रैफिक, क्योंकि जब आपकी ट्रैफिक लैन की तरफ आती है, जब ये यूजर्स जब ये यूजर्स क्या करेंगे, आपके उस वेब सर्वर को एक्सेस करेंगे, तो ट्रैफिक वैन साइड से आपके लैन साइड की तरफ आएगा, जिसको हम लोग इनकमिंग ट्रैफिक बोलेंगे, राइट। और जब ट्रैफिक आपके इस लैन यूजर इंटरनेट किसी इंटरनेट में किसी वेब सर्वर को एक्सेस करेंगे तो ट्रैफिक आपके network से बाहर की तरफ जाएगी, लैन से वैन की तरफ, तो उसको बोलेंगे हम आउटगोइंग ट्रैफिक। तो फायरवॉल का रूल होता है वो ये होता है, जो भी ट्रैफिक आपकी बाहर से अंदर की तरफ आ रही है, वैन सेगमेंट से लैन सेगमेंट की तरफ, सारा ट्रैफिक आपका बाय डिफॉल्ट डिनाई होता है। अगर आपने फायरवॉल लगा दिया बीच में तो कोई भी बाहर से ट्रैफिक आपके लैन network की तरफ नहीं आएगा, क्योंकि इंटरनेट को हम लोग अनट्रस्टेड network बोलते हैं, क्योंकि जितने भी अटैकर्स होते हैं वो इंटरनेट पे बैठे होते हैं। तो कोई भी फायरवॉल अगर आप network में लगा रहे हो, क्यों? क्योंकि आप अपने network में सिक्योरिटी चाहते हो, <clears throat> आपके लैन network में जितने भी सर्वर्स लगे हुए हैं उनको आप सिक्योर करना चाहते हो, एज वेल एज आपके यूजर्स को भी सिक्योर करना चाहते हो। तो इस फायरवॉल के अंदर ये रूल होता है पहले से ही कि वैन से कोई भी ट्रैफिक अगर हम लैन की तरफ कोई भी डायरेक्टली आने की कोशिश होगा तो बाय डिफॉल्ट वो वैन की तरफ से आने वाली लैन की तरफ जो ट्रैफिक होगा वो डिफॉल्ट डिनाई होगा ओवरऑल, जब तक आप उसको अलाउ ना करें, राइट। और जो ट्रैफिक आपके लैन से वैन की तरफ जाएगी वो सारा ट्रैफिक बाय डिफॉल्ट अलाउ होता है। तो वैन से लैन की तरफ traffic is deny by default by the firewall and traffic is going from LAN to WAN, it is allow by default. It's a default rule of any firewall. Firewall बहुत सारी कंपनियां बनाती है, सिस्को भी बनाती है, पालो अल्टो है, चेक पॉइंट है, सोनिक वॉल है, दुनिया में तमाम फायरवॉल्स पड़ी हुई हैं, ठीक है। जो फेमस फायरवॉल है थोड़ा उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, जो मार्केट में काफ़ी ज़्यादा मतलब कह लो कि मार्केट जिन्होंने अपना अच्छा खासा बनाया हुआ है, जिसमें पालो अल्टो है। मैं ये चीज़ इसलिए बता रहा हूँ ना क्योंकि ये चीज़ें के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। जब हमने ccna किया था हमें इतनी चीज़ें पता ही नहीं होती थी, ना कोई हमें बताता था, और मार्केट में जब आते थे नए नए वर्ड सुनते तो हमारे को बहुत कंफ्यूज होता था। फिर लगता है यार network तो यार समंदर है। समंदर इसलिए क्योंकि जिसके बारे में आप जितना लिमिटेड जानोगे तो उसके लिए फिर आपको समंदर ही लग, वो समंदर ही लगेगा। तो इसलिए आपको चीज़ें, नई चीज़ों को ऑब्जर्व करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो पालो अल्टो एक कंपनी है जो कि पालो अल्टो फायरवॉल बनाती है। फोर्टीगेट है, ठीक है, फोर्टीगेट कंपनीज हैं। सिस्को का है, सिस्को एएसए, सिस्को अपना एक फायरवॉल बनाती है, इसको एएसए बोलते हैं हम लोग, ठीक है। Fire power, ASA fire power भी बोलते हैं इसको, फायर पावर। ऐसे ही हमारे पास सोनिक वॉल का है, सोनिक वॉल, ठीक है, सोनिक वॉल है। इसके बाद आपका सोफोज है। आजकल ये सोफोस फायरवॉल बहुत सारी इंडस्ट्री यूज़ करती हैं, जो मिड साइड कंपनी है, जो छोटी मोटी कंपनी है, सोफोस को आजकल ज़्यादा यूज़ हो रहा है। मैं जितना भी आजकल मेरे पास जो क्लाइंट्स आते हैं या जो भी मेरे जो फ्रेंड्स वगैरह जिस कंपनी में, तो उनके बाद देखा है मैंने मैक्सिमम सोफोस फायरवॉल है। फायरवॉल इसलिए सोफोस ने अच्छा कवर कर लिया क्योंकि ये थोड़ा सस्ता है और अच्छा भी है, फीचर भी काफ़ी अच्छे हैं। ऊपर के जो जो फायरवॉल्स हैं ये थोड़े महंगे फायरवॉल है, हर कंपनी आसानी से यूज़ नहीं कर सकती क्योंकि पालो अल्टो फोर्टीगेट फायरवॉल्स को मैनेज करने के लिए एक मतलब पालो अल्टो सीखा हुआ बंदा या फोर्टिगेट सीखा हुआ बंदा होना चाहिए। लेकिन सोनिक जो सोफोस फायरवॉल थोड़ा ईजी है, यूज़र इंटरफेस उसका अच्छा है, सिंपल सा है, इसलिए हर कोई इसको यूज़ कर लेता है। तो ये फायरवॉल की कुछ कंपनीज मैंने आपके सामने लिखी है, ये फायरवॉल्स होती हैं, ठीक है। अब जो फायरवॉल है वो दो तरह की होती है, एक होती है सॉफ्टवेयर फायरवॉल और एक होती है हमारी हार्डवेयर फायरवॉल, ठीक है। हम आज ज़्यादा लंबी क्लास खींचेंगे नहीं क्योंकि ऑलरेडी कुछ लोग कम जॉब पे भी हैं, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे और शाम के टाइम पे करेंगे तो लेंथी क्लास लेंगे। <coughs> पहले ओवरऑल हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर फायरवॉल और हार्डवेयर फायरवॉल, देखो सॉफ्टवेयर फायरवॉल कौन से होते हैं, जो आपके वर्चुअल फायरवॉल होते हैं या आपका विंडोज का फायरवॉल। अगर मैं यहाँ पे <coughs> firewall डॉट सी पी एल करता हूँ तो आप देखेंगे कि मेरे पास ये विंडोज का फायरवॉल आ गया। अब ये फायरवॉल भी आपका एक अच्छा मतलब बेसिक सा फायरवॉल है जो आपके इस सिस्टम के अंदर आप पॉलिसी लगा के सिस्टम के अंदर inbound rule outbound rule create कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा सॉफ्टवेयर फायरवॉल होता है जो कि इनबिल्ट जो फायरवॉल्स होती हैं, ठीक है। हार्डवेयर फायरवॉल यार ऑब्वियसली जिस जो कि एक डेडिकेटेड डिवाइस आप लगाते हो network में, उसको हम लोग हार्डवेयर फायरवॉल बोलते हैं। सॉफ्टवेयर फायरवॉल आपके ज़्यादा हम यूज नहीं करते हैं। अच्छा, एक और चीज, जो हमारे क्लाउड बेस्ड जो प्लेटफॉर्म होते हैं, मान के चलो आपके पास एक क्लाउड में डेटा सेंटर बना रखा है <clears throat> जहां पे आपके एज्योर के, AWS के सर्वर्स लगे हुए हैं, तो वहां पे जो आप फायरवॉल्स लगाते हो वो आपके सॉफ्टवेयर फायरवॉल्स होते हैं, क्योंकि वहां पे आप कोई डेडिकेटेड फायरवॉल तो लगा नहीं सकते क्योंकि वो वर्चुअल अप्लायंस है सारे, है ना, वर्चुअल सर्वर्स आप बनाते हैं वहां पे। तो वहां पे जिस भी कंपनी का आप फायरवॉल लगाना चाहते हो, सपोज आप पालो अल्टो का लगाना चाहते हो या सिस्को का लगाना चाहते हो, आप उनसे कॉन्टेक्ट करोगे, वो आपको सॉफ्टवेयर फायरवॉल प्रोवाइड करेंगे, यानी एक ऑपरेटिंग सिस्टम बेसिकली बोलते हैं, वो प्रोवाइड करेंगे और उसको कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं वो सारा दे विल हेल्प यू, वो सब कुछ हेल्प करेंगे आपको। लेकिन सॉफ्टवेयर फायरवॉल हम उनको बोलते हैं जो हमारे क्लाउड बेस्ड फायरवॉल होते हैं या जो विंडोज में होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं। और हार्डवेयर फायरवॉल वो होते हैं जो डेडिकेटेड हमारे डिवाइसेस network में लगते हैं। तो फायरवॉल भी आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से होता है। जैसे स्विचेस होते हैं, राउटर होते हैं, इसी तरीके से फायरवॉल भी थोड़ा सा दिखता है देखने में। तो अगर आप यहाँ पे जाएं, आप लिखें यहाँ पे फायरवॉल पालो अल्टो लिख लेते हैं, तो इमेज पे चले जाइए, ये पालो अल्टो का फायरवॉल। अब आप देख सकते हो इसके साइज में इस साइज में फर्क है। ये छोटा सा फायरवॉल है जो एक छोटी कंपनी के अंदर यूज होता है, ये एक बड़े फायरवॉल है, एंटरप्राइज लिखा है यहाँ पे, network एंटरप्राइज फायरवॉल।
अब एंटरप्राइज लिखा है तो मतलब बड़े network के लिए फायरवॉल यूज होगा, और ये हमारा छोटा सा फायरवॉल जो कि एक छोटा सा ऑफिस है, वहां पे अगर आपको लगाना ये वाला, सॉरी ये वाला, ठीक है। हालांकि इस पे भी एंटरप्राइज लिखा हुआ है, लेकिन आप इसको छोटे network के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है, जहां पे आपके पास 200-250 यूजर्स हैं वहां पे। अगर आपके थाउजेंड्स यूजर्स हैं तो फिर आपको इस तरह के फायरवॉल लेना पड़ेगा। तो फायरवॉल भी ऐसे नहीं कि कुछ भी उठा के लगा दिया, ये भी डिपेंड आपके कंपनी के साइज के ऊपर करता है। ऐसे सिस्को का भी आता है, सिस्को ASA firewall, एंटर मारो तो ये देखो ये सिस्को का ASA firewall, ये पुराना फायरवॉल है, आज से फाइव फाइव जीरो फाइव, बहुत पुराना मॉडल है, ठीक है। ये थोड़े लेटेस्ट फायरवॉल है। सिस्को फायर पावर भी आता है, आपको दिखा देता हूँ, सिस्को ASA फायर पावर, ये इसको बोलते हैं हम सिस्को का ASA फायर पावर। तो ये भी हमारा फायरवॉल ही होता है सिस्को का, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमारी फायरवॉल से रिलेटेड थी। कोई डाउट है यहाँ पे किसी को, एनीवन? सबको समझ में आ रहा है? रकीब जी <coughs> ठीक है, ग्रेट। चलो नेक्स्ट। अच्छा, नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल किसे बोलते हैं? अभी जितने भी लेटेस्ट फायरवॉल है ना, सभी को हम नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल बोलते हैं, क्योंकि इन फायरवॉल्स में बहुत सारे फीचर्स होते हैं, जैसे antivirus feature, IPS IDS feature. अब आईपीएस आईडीएस अब नई चीज आपके सामने आ गई, ये क्या है थोड़ा सा समझा देता हूं मैं, एक सेकेंड दीजिएगा। देखिए आईपीएस आईडीएस ये इंडियन पुलिस सर्विस वाला नहीं है, ठीक है, इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम और इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम, ये एक फीचर होता है आपके उस फायरवॉल के अंदर। ये काम कैसे करता है, क्योंकि ये इसके अंदर लिखा हुआ है, अगर आप जाएं तो ये आईपीएस लिखा हुआ है, प्रिवेंशन सिस्टम, ठीक है। अब ये काम कैसे करता है उसको समझते हैं। देखो जब network इनिशियली आया था ना, तो उस टाइम सिक्योरिटी डिवाइसेस थोड़े से कम होते थे, तो सबसे पहले network में एक आईडीएस, एक डेडिकेटेड डिवाइस होता था, ठीक है। ये क्या करता था, आपके network में हम इसको कनेक्ट करते थे, तो इससे क्या होता कि अगर कोई ट्रैफिक बाहर से आ रहा है या कोई मान के चलो कोई मेल है, ठीक है, और इस मेल में क्या है, वायरस है, तो ये जो डिटेक्ट, ये जो आईडीएस है, इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम, ये इस मेलिशियस फाइल को डिटेक्ट कर लेता था, बट इसको प्रिवेंट नहीं करता था। चलो एक काम करते हैं, इसको रियल लाइफ से एग्जांपल से समझते हैं, समझना। एक ये ऑफिस है, ठीक है, ये ऑफिस के गेट पे हमने एक सिक्योरिटी गार्ड बिठा के रखा हुआ है। और ये सिक्योरिटी गार्ड क्या है? आईडीएस है, इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम। तो ये कैसे काम करता था इनिशियली, तो उसको समझा रहा हूं मैं। ये ऑफिस के बंद बाहर ना एक ये सस्पिशियस एक बंदा है, ठीक है, जो ऑफिस के इर्द गिर्द घूम रहा है। इसका मंशा जो है वो ठीक नहीं है, कुछ गलत करने का तरीका आ, वो है इसके, ठीक है। और ये बंदा क्या करता है, ये कंपनी के अंदर एंटर कर जाता है, कर गया। अब ये जो आईडीएस है इसने इसको डिटेक्ट कर लिया कि ये बंदा ना मुझे ठीक नहीं लग रहा है, इसका चाल चलन ठीक नहीं है, ये कुछ गलत तरीके से देख रहा है, तो मतलब ये सही बंदा नहीं है, बट मैं इसको रोकूंगा नहीं, चला गया अंदर। अब इस बंदे ने क्या किया, एक अलर्ट जनरेट कर दिया कंपनी के अंदर मैनेजमेंट को कि भैया आपके कंपनी के अंदर एक लाल टी शर्ट करके एक बंदा गया है, मुझे इसका बिहेवियर ठीक नहीं लगा है, जस्ट मैंने आपको इन्फॉर्म कर लिया, अब आप देख लो। ये काम होता था आईडीएस का। तो आईडीएस क्या करता था, अगर कोई कोई मेल अगर आपके network में आता है या कोई वायरस अटैक होता है तो जो आईडीएस सिस्टम है वो उसको डिटेक्ट करके अलर्ट जनरेट कर देता था। अब वो आपके ऊपर है कि उस फाइल को आपको ओपन करना है या उस मेल को ओपन करना है या नहीं करना। आपका सिस्टम बता रहा है कि ये मिलिशियस फाइल हो सकती है, और अगर आपने उसको क्लिक कर दिया तो वायरस आपके सिस्टम के अंदर आ गया। तो आईडीएस का काम था सिर्फ डिटेक्ट करके अलर्ट जनरेट करना, बट प्रिवेंट नहीं करता था। उसने रोका नहीं बंदे को बिल्डिंग के अंदर जाने से, उसने कहा तुम वहीं जाओ कोई दिक्कत नहीं, बस उसने मैनेजमेंट को इन्फॉर्म कर दिया कि एक बंदा जो कि गलत नतीजे से अंदर से घुसा है, अब आप देख लो उसको क्या करना नहीं करना वो आप अपना देख लो, मैंने बता दिया मेरा काम था। तो ये काम था आईडीएस का। लेकिन जब network में अटैक्स ज्यादा होने शुरू हो गए, अब आपको पता है कि आज के टाइम में कितनी स्पैमिंग हो रही है, कितनी स्कैमिंग हो रही है ना, तो जितना जितना भी आने वाले टाइम में तो और ज्यादा होगा, इसलिए आजकल सिक्योरिटी की डिमांड भी आने वाले टाइम में बहुत ज्यादा होने वाली है, ठीक है, क्योंकि जितनी चीजें आपकी डिजिटल होंगी उतना ही आपकी network में आपके चांसेस होंगे आ, आ, क्या बोलते हैं अटैक्स के ज्यादा, ठीक है। तो उसके बाद एक डिवाइस लॉन्च किया गया आईपीएस। अब ये जो डिवाइस है ये आईपीएस प्लस आईडीएस है, मतलब डिटेक्ट के साथ साथ प्रिवेंट भी करेगा। मतलब अब ये वही सिक्योरिटी गार्ड है, ये वही सिक्योरिटी गार्ड है, बट इसमें क्या है, आईपीएस वाला फीचर डाल दिया। अब इसने क्या किया, इसने इसको डिटेक्ट कर लिया कि ये बंदा सही नहीं है। अब ये बंदा कंपनी के अंदर जैसे ही एंटर करने लगेगा इसको बोलेगा नहीं, you are not allow because you are the not a right person. अगर आप हो तो आप मुझे आप आइडेंटिटी कार्ड दिखाओ, नहीं है तो आप जा सकते हो। तो कहने का मतलब है उसने उसको बाहर ही रोक दिया। तो आजकल जितने भी हमारे फायरवॉल्स हैं में ये फीचर्स डले होते हैं, ठीक है, जिसमें आपका फायरवॉल क्या करता है कि अगर बाहर से किसी ने कोई गलत मेल या कोई मेल के अंदर कोई वायरस वगैरह डाल दिया तो उसमें एंटीवायरस फीचर होता है आपके फायरवॉल के अंदर, आईपीएस जिसे बोलते हैं हम, ठीक है। तो वो फाइल क्या करता है, वो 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 प्रोग्राम क्या करता है, उस फाइल को डिटेक्ट कर लेता है और डिटेक्ट करने के बाद उसको वहीं ब्लॉक कर देता है, आपके network के अंदर आने नहीं देता है। तो दिस इज द आईपीएस। तो जो नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल है उनके अंदर ये फीचर्स इनबिल्ट है, पहले ये अलग से लगवाने पड़ते थे। आज की डेट में आप कंपनी के अंदर एंटीवायरस सिस्टम पे लगा रहे डाल रहे हो, है ना, आप ये आईडीएस आईपीएस वाले लगाते हो। पहले के टाइम पे हर चीज आपकी अलग अलग लगानी पड़ती थी, network को सिक्योर सिक्योर करने के लिए मल्टीपल डिवाइसेस मल्टीपल इक्विपमेंट लगते थे। लेकिन आजकल जितनी भी अच्छी अच्छी कंपनियां हैं, जैसे कि जो फायरवॉल कंपनीज हैं, इन्होंने क्या किया, वो सारे फीचर्स अपने फायरवॉल के अंदर ही डाल दिए। क्यों आप अलग अलग डिवाइस से लगाओगे, हमारे एक ही डिवाइस को लगाओ ना, उसी से सारे काम करो ना। तो इसीलिए उन फायरवॉल को आज की डेट में जिनके अंदर ये सारे फीचर्स डाल दिए गए हैं, antivirus, IPS, IDS, VPN connection, बहुत सारी चीजें देने वाले टाइम में जब देखोगे, जब सीखोगे तो समझ में आएगा। तो इसीलिए हम उनको नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल बोलते हैं। तो आज से पीछे की जो जनरेशन थी उसमें फीचर्स नहीं थे, लेकिन अभी की जो जनरेशन हैं जिसको हम लोग नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल बोलते हैं, जिसमें ये सारे फीचर्स इनबिल्ट होते हैं। That is why we called is next generation firewall, because it has multiple features, इसलिए हम उसको फायरवॉल एंड आईपीएस बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, अगला पॉइंट है हमारा एक्सेस पॉइंट। अब यहाँ पे एक्सेस पॉइंट है और एक है डब्ल्यूएलसी, तो दो पॉइंट है, समझते हैं इस चीज को। और इतना करने के बाद आज की क्लास को हम यही खत्म करेंगे और नेक्स्ट क्लास में फिर हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो डब्ल्यूएलसी जिसको हम लोग वायरलेस लैन कंट्रोलर बोलते हैं, इसको हम थोड़ी देर के बाद डिस्कस करते हैं। पहले हम बात करते हैं एक्सेस पॉइंट की। एक्सेस पॉइंट होता कैसा है पहले वो दिखा देता हूं आपको। सिस्को एक्सेस पॉइंट इमेज, ये हमारे एक्सेस पॉइंट है। अब ये काम, ये देखो, ये ये काम क्या करते हैं, ये वायरलेस एक्सेस पॉइंट है जो आपके network में वायरलेस कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं। अब हमारे पास जो डी लिंक के राउटर्स होते हैं जो घर पे हम यूज करते हैं, D link router, wireless router लिखते हैं यहाँ पे। मैं स्विच में एक चीज बताना भूल गया था, मुझे याद आ गया था, अभी मुझे तुरंत याद आया, अभी मैं थोड़ी देर में उसको डिस्कस कर लूंगा। तो ये आपके वायरलेस राउटर है, ठीक है, डी लिंक के।
लाइक दिस। अब ये जो राउटर्स हैं और ये जो सिस्को के वायरलेस एक्सेस पॉइंट हैं, दोनों का काम ऑलमोस्ट सेम है। फर्क क्या है? फर्क है आपके कमर्शियल का और होम यूजर्स का, ठीक है। एक्सेस पॉइंट क्या करते हैं आपके? वायरलेस कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं। अब वायरलेस कनेक्टिविटी मान के चले कि आपके कंपनी में कुछ सौ यूजर्स हैं जो अपने लैपटॉप्स को कनेक्ट करेंगी, तो वहां पे आप क्या लगाओगे? एक्सेस पॉइंट लगाओगे, क्योंकि एक्सेस पॉइंट जो होते हैं वो आपके कॉमर्शियल डिवाइसेस होते हैं जो आपके मल्टीपल वायरलेस डिवाइसेस को कनेक्ट करने की कैपेसिटी रखती है। अगर आप घर के वायरलेस एक्सेस पॉइंट को जो आप घर में यूज करते हैं वो लगा दो और आपके लिए सौ डिवाइसेस कनेक्ट कर दो, आपका ये वाईफाई राउटर हैंग होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि उसमें इतनी कैपेसिटी ही नहीं है। दोनों का काम सेम ही है, आपके वायरलेस कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना, इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना, राइट। तो लेकिन फ़र्क यह है कि आपका जो एक्सेस पॉइंट है ये आपके कॉमर्शियल डिवाइसेस होते हैं और जो घर के जो होम राउटर्स होते हैं वो आपके घर की यूज़ के लिए होते हैं, जहाँ पे आठ पाँच सात सिस्टम आप कनेक्ट कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पे अगर आपने पचास कंप्यूटर भी कनेक्ट कर दिए, ये बोल जाएगा, बोल क्या जाएगा, स्लो हो जाएगी स्पीड, ठीक है। लेकिन इनमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। तो एक्सेस पॉइंट को अब क्या करते हैं, वायरलेस कनेक्टिविटी के लिए करते हैं। अब मान के चलो कि आपके पास ये पांच फ्लोर है, हर फ्लोर के ऊपर आपने एक्सेस पॉइंट लगा रखा है। ये एक्सेस पॉइंट ए है, वन है, ये एक्सेस पॉइंट टू है, ये एक्सेस पॉइंट थ्री है, ये एक्सेस पॉइंट फोर है, ये एक्सेस पॉइंट फाइव है। अब पांच एक्सेस पॉइंट आपने लगा रखे एग्जाम्पल के लिए। अब आपको इनको मैनेज करना है, तो अब मैनेज तो इंडिविजुअली करोगे। अगर मान के चलो इस एक्सेस पॉइंट का कोई वायरलेस पासवर्ड चेंज करना है तो आप इस पे लॉगिन करोगे और लॉगिन करने के बाद इसका पासवर्ड चेंज करोगे या जो भी चेंजेस करना होगा। फिर अगर आपको इसमें कोई चेंजेस करना है फिर आपको इसमें लॉगिन करना पड़ेगा, इसमें चेंजेस करना पड़ेगा, यानी आपको हर बार न्यू डिवाइस पे लॉगिन करके चेंजेस करने पड़ेंगे। लेकिन इसी के लिए हमारे पास एक और डिवाइस आता है जिसको बोलते हैं W L C, wireless LAN controller. इसका काम क्या होता है, ये आपके जो मान के चलो ये डब्ल्यू एल सी आपने लगाया है, ये डब्ल्यू एल सी है, जितने भी एक्सेस पॉइंट है आप इससे कनेक्ट कर दोगे और आप सिर्फ इस डब्ल्यू एल सी का एक्सेस लोगे अपने लैपटॉप पे, जिससे आप एक ही विंडो पे इन पांचों एक्सेस पॉइंट को एक्सेस कर लोगे, जिससे आपका जो काम है और इजी हो जाएगा। तो जो कंपनीज के पास 50-50 एक्सेस पॉइंट लगे होते हैं उनके पास आपको ये डब्ल्यू एल सी डिवाइस भी देखने को मिलेगा, क्योंकि वो 50 डिवाइसेस इस डब्ल्यू एल सी के थ्रू कंट्रोल होंगी। क्योंकि आपको 50 सिस्टम पे अलग अलग लॉगिन करके काम करने से अच्छा है, मान के चलो 50 का आपका आज के डेट में सिस्को ने क्या किया, 50 एक्सेस पॉइंट के लिए आपके पास एक नया ऑपरेटिंग सिस्टम अपडेटेड लेकर आ गया, कोई पैच लेकर आ गया कि अपडेट आ गया, इसको अपडेट कर लो। तो 50 डिवाइस को अपडेट करने के लिए आपको 50 डिवाइस में एक एक करके लॉगिन करके उसको अपडेट करना पड़ेगा, उसके ऑपरेटिंग सिस्टम को अपडेट करना पड़ेगा। बजाय इसके आप क्या करें, डब्ल्यू एल सी पे लॉगिन करें और वहीं से बैठे बैठे 50 सिस्टम को एट द सेम टाइम आप उनके ऑपरेटिंग सिस्टम को अपग्रेड कर सकते हैं। तो this is the power of W L C. तो कैसा दिखता है डब्ल्यू एल सी, तो ये भी आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। डब्ल्यू एल सी सिस्को डाल देते हैं, सिस्को डब्ल्यू एल सी। अगर मैं इमेज पे चला जाऊं तो आप देखेंगे इस तरीके से आपके डब्ल्यू एल सी है, ठीक है, वायरलेस लैन कंट्रोलर, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे पोर्ट्स लगे हुए हैं, ठीक है। ये इसका डैशबोर्ड है जहाँ से मैनेज करते हैं। तो डब्ल्यू एल सी का काम क्या है, आपके मल्टीपल एक्सेस पॉइंट को कनेक्ट करना। समझ में आ रहा है सबको, एवरीवन? किसी को डाउट यहाँ तक क्लियर है? ठीक है प्रिया जी, आपको भी क्लियर है? ठीक है, ओके। तो यहाँ पे अभी किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, राइट? तो बाकी क्लास हम लोग नेक्स्ट uh, में कर लेंगे, ठीक है। uh, हम लोग फ्राइडे को ज्वाइन करेंगे, ठीक है, फ्राइडे प्लस सैटरडे करेंगे हम लोग। टाइमिंग जो आप लोगों ने बताया था 8 बजे से हम लोग स्टार्ट करेंगे, 8 से 10 बजे तक या फिर 10:30 तक, जो भी हमारी टाइमिंग रहेगी उसके हिसाब से हम लोग कर लेंगे, ठीक है। डिपेंड ऑन द टॉपिक, कभी कभी 10:30 भी बज सकते हैं, कभी कभी 10 भी बजे तक हमारा क्लास <coughs> फिनिश हो जाएगा। तो किसी को अगर कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है, तो you can ask your doubt and queries. Clear है? कोई दिक्कत तो नहीं है ना? ओके, ठीक है। तो आप लोग अपनी ईमेल आईडी जो है आ, मंसूर आ, मुझे आप वो एक बार, हाँ, सेंड द वीडियो नोट्स, सब कुछ मिलेगा आप लोगों को। मेरे पास पीडीएफ फाइल भी है, कुछ डॉक्यूमेंट्स है, वो भी मैं शेयर कर दूंगा। आप लोग अपनी ईमेल आईडी दे दीजिएगा ताकि मैं एक फोल्डर गूगल ड्राइव पे बना के सारी चीज़ें आपको एक सेंट्रलाइज लोकेशन पे दूं। बार बार डेली डेली वीडियो बना के मैं अगर आपको सेंड करूँ आप लोग भी परेशान हो जाएंगे। तो एक सिंगल एक सेंट्रलाइज फोल्डर शेयर कर दूंगा, उस फोल्डर के अंदर आपको अपडेटेड जितने भी हमारी रिकॉर्डिंग हो वहाँ पे अपलोड होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग ईमेल आईडी, हाँ इस ठीक है, मैं नोट कर लेता हूँ, बाकी आप लोग आ, उस पर मुझे मैसेज पे डाल दीजिएगा व्हाट्सएप पे। तो नेक्स्ट क्लास हमारी फ्राइडे को होगी, ठीक है, फ्राइडे को होगी कितने बजे, 8 बजे। तो प्लीज़ लॉग इन कर लीजिएगा। और अगर किसी को जैसे कि नहीं ज्वाइन करना है, किसी अर्जेंट आ गया, कोई मेडिकल इमरजेंसी या कुछ भी इमरजेंसी आ गई, तो उस केस में आप लोग मुझे मैसेज डाल देंगे कि मैं आज नहीं ज्वाइन कर सकता, मैं वीडियो से कवर कर लूंगा या कर लूंगी, ताकि मैं उसके लिए वेट ना करूं और मैं क्लास को कंटिन्यू करूं। तो हमारा 5-10 मिनट वहीं वेस्ट हो जाते हैं, ठीक है। <coughs> तो और किसी को कोई है तो अपनी अपनी मेल आईडी डाल दीजिए। प्रिया जी अपना भी डाल दीजिए, बाकी लोग भी इसमें डाल दीजिए, मैं कॉपी कर लेता हूँ ताकि मैं ये जो वीडियो है वो मैं आपके साथ शेयर कर लूँगा।
ठीक है। और अगर ड्यूरिंग द क्लास अगर लगे कि मैं थोड़ा सा फास्ट चल रहा हूँ या थोड़ा स्लो चल रहा हूँ तो एज पर योर कमेंट में मुझे फीडबैक भी देना है कि क्योंकि हर किसी स्टूडेंट का समझने का थोड़ा सा स्लो होता है, किसी का फास्ट होता है, उस सबसे हम लोग फॉलो करेंगे। ठीक है, अभी तो हम बेसिक बेसिक चीज़ें कर रहे हैं। नेक्स्ट क्लास में अभी हम जो बाकी जो डिवाइस है उसको कवर करेंगे और फिर सबसे वेरी इंपॉर्टेंट पर हम लोग ओएसआई मॉडल को पढ़ेंगे। ठीक है, तो चार लोग ईमेल आईडी मेरे पास आ गया है। ठीक है, मैं इसकी वीडियो की रिकॉर्डिंग मैं आप लोगों को शाम तक आज प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो कुछ डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, अदरवाइज फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।
Okay sir, thank you.
ठीक है, वेलकम। ठीक है, ओके मंसूर, बाकी लोग भी बाय।